अगर आपने वीडियो पे क्लिक कर दिया है तो एक तो इसे अभी के अभी पूरा देखिए या फिर इसको छोड़ के जाइए, क्योंकि ये वीडियो पूरा एक शॉट में मैंने कॉकरोच सिखाया हुआ है और ये आपको पूरा पूरा काम देगा नीट एग्जाम में जो 2020 और 2021 के लिए। क्योंकि कॉकरोच एक बहुत डिफिकल्ट टॉपिक लगता है, क्योंकि उसमें बहुत सारे चीज़ें डेटा है, तो वन गो में कैसे हम लोग याद करें, ये जो शीट्स मैंने बनाए हुए आपके सामने, ये भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ के फॉर्म में प्रोवाइड कर दूंगा अगर आपको चाहिए होगा तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है अथर्व और आप देख रहे हैं SARALNEET। पहली बात, कॉकरोच, कॉकरोच का साइंटिफिक नेम बताओ। Periplaneta americana, Periplaneta, Periplaneta americana. अगर कंफ्यूज नहीं होना है, कॉकरोच पेरीप्लानेटा अमेरिकाना है। अर्थवर्म जो है वो है फेरिटेमा, क्या है? फेरिटेमा, और ये है पेरीप्लानेटा अमेरिकाना, ठीक है। कॉकरोच, कॉकरोच आपने देखा ही होगा घर पे तो कितने मिलते हैं। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स जो है पूरा हम वर्ड टू वर्ड ncert देंगे, वर्ड टू वर्ड ncert में बनाया हुआ है पूरा, ठीक है। जनरल, जनरल क्या क्या है, जनरल फीचर्स, ब्राउन और ब्लैक बॉडीड आपको पता ही है, आपने देखा हुआ है। अगर ये क्वेश्चन पूछ दिया कलर क्या है कॉकरोच का, तो आपको पता होना चाहिए। नॉर्मली जो कलर होता है वो होता है ब्राउन कलर का दिखता है या ब्लैक कलर का दिखता है हमें, ठीक है। अगला ये कैरेक्टरिस्टिक हमने स्टडी कर लिया है, क्या था, ब्राउन या black colour body, second characteristic. Phylum कौन सा है इसका, फाइलम आर्थ्रोपोडा है, पता होना चाहिए आपको। फाइलम कौन सा है, फाइलम आर्थ्रोपोडा है। क्लास कौन सा है इसका, क्लास इंसेक्टा है, पता होना चाहिए आपको। फाइलम, फाइलम मतलब क्या, किंगडम एनिमिलिया में बहुत सारे फाइलम्स आते हैं, उसमें आर्थ्रोपोडा एक फाइलम है, उस फाइलम में कुछ बहुत सारे क्लास आते हैं, क्रस्टाशियंस वगैरह वगैरह। तो उसमें एक क्लास है इंसेक्टा, जो सबसे बड़ा ग्रुप है, इंसेक्टा सबसे बड़ा ग्रुप है, तो उसमें आता है कॉकरोच, ठीक है। आर्थ्रोपोड्स जो होते हैं ऑलमोस्ट 9 लाख स्पीसीज है, मतलब 75% और ऑलमोस्ट आर्थ्रोपोड्स है, 70% ऑलमोस्ट उसमें से इंसेक्ट्स ही है, ठीक है। अब एक ncert में पॉइंट दिया हुआ है, येलो, ग्रीन, रेड, ये कॉकरोचेस नहीं मिलते लेकिन ट्रॉपिकल रीजन्स में। अगर आप नेट पे जाकर सर्च कीजिए येलो ग्रीन रेड कॉकरोच आपको देखने को मिल जाएगा, एकदम मस्त रहते हैं वो देखने में, एकदम अट्रैक्टिव रहते हैं, ठीक है। तो ये आपको कौन से कौन से कलर के मिलते हैं, येलो रेड ग्रीन, ये ट्रॉपिकल रीजन्स में आपको देखने को मिल जाएगा। साइज याद रखना है, ये साइज वन बाय फोर, मतलब वन बाय फोर इंचेस से थ्री इंचेस, इसको याद रखना है zero point six to seven point six centimetre. आपको किसी भी फॉर्म में पूछ सकते हैं, वन बाय फोर से थ्री इंचेस या फिर जीरो पॉइंट टू फाइव, इसको वन बाय फोर को आप जीरो पॉइंट टू फाइव लिख सकते हैं ना, तो इसको जीरो पॉइंट टू फाइव से थ्री इंचेस या फिर point six centimetre to seven point six centimetre या sixty six millimetre to seventy six millimetre, समझा, सेंटीमीटर्स को मिलीमीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो आपको सिर्फ ये साइज याद रखना है जो ncert में दी हुई है। नॉक्टर्नल ऑमनिवर्स आपने देखा होगा, आप जब रात को सो जाते हो तब आपके घर में कॉकरोचेस निकल आते हैं बाहर। क्यों निकल आते हैं? क्योंकि वो नॉक्टर्नल है। मतलब नॉक्टर्नल मतलब क्या, एन से नाइट, एन से नॉक्टर्नल, रात को काम करने वाले या रात को जगने वाले एनिमल्स को कहते हैं नॉक्टर्नल, ठीक है। और जो दिन में होता है डायर्नल, ठीक है। अब आते हैं हम अगले पॉइंट पे। कॉकरोचेस हो गया, ये जनरल कैरेक्टरिस्टिक पहले रिवाइज कर लीजिए। ब्राउन और ब्लैक बॉडी एनिमल्स होते हैं, फाइलम आर्थ्रोपोडा है, क्लास इंसेक्टा है, येलो रेड और ग्रीन कलर भी मिलते हैं, लेकिन वो कहाँ मिलते हैं? सिर्फ ट्रॉपिकल एरिया से मिलते हैं। साइज क्या है इसका, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने इसलिए रेड से लिखा हुआ है। साइज क्या है, वन बाय फोर इंचेस से लेकर थ्री इंचेस तक, लेकिन अगर उसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है जीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर से सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, ये आप याद मत रखिए, आपको पता होना चाहिए one inch is equals to two point six centimetre, ठीक है, या फिर टू पॉइंट फाइव फोर बोल सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली टू पॉइंट फाइव फोर centimetre, एक इंच टू पॉइंट फाइव फोर centimetre के बराबर होता है, ठीक है। तो 0.6 से 7.6 सेंटीमीटर नॉक्टर्नल ओमनिवोर्स है। इसमें एक और दो तीन, एक दो तीन और चीज़ खास बात है, कैनाबलिज्म शो करते हैं। क्या शो करते हैं? कैनाबलिज्म, मतलब खुद के जैसे इंडिविजुअल को खाते हैं। मतलब अगर हम इंसान है तो अगर हम इंसान, इंसान को खाने लग गए उसे हम कहेंगे कैनेबल, मतलब खुद के ही स्पीसीज को खाना, तो ये कैनेबलिज्म शो करेंगे, ठीक है। क्यूसोरियल रनर्स है, क्या है, मैंने क्या बोला वर्ड? क्यूसोरियल रनर्स, क्या वर्ड बोला? क्यूसोरियल रनर्स, ये या, वर्ड याद रखने। क्यूसोरियल मतलब क्या कि एकदम रनर होते हैं, एकदम फास्ट रन करते हैं ग्राउंड पे। आपने देखा होगा, आप ऐसे करते हो cockroach सुर, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट, जनरल पॉइंट याद रखने। अब आते हैं अपन सीधा मॉर्फोलॉजी, देखा कितना फास्ट हो रहा है हमारा ncert. या आप आ रहे हैं मॉर्फोलॉजी पे। मॉर्फोलॉजी में आप देख सकते हैं साइजेस दिए हुए हैं, वो पूरे साइज आपको याद होने चाहिए। क्या क्या साइज दिए हुए हैं दोस्तों? 34 से 53 मिलीमीटर का अडल्ट होता है अप्रॉक्सीमेटली। ये तो हमने वेरिएशन बोला कि बच्चा 0.6 से एकदम बड़ा 7.6 सेंटीमीटर तक हो सकता है, लेकिन जो अडल्ट का एवरेज साइज है, आपने देखा होगा ह्यूमंस में भी सात सात फीट के खली भी मिलते हैं, लेकिन जो एवरेज साइज रहता है वो थोड़ा सा उससे कम ही रहता है। तो ये है 34 मिलीमीटर से 53 मिलीमीटर अडल्ट मिलते हैं, जिसको हम सेंटीमीटर में करेंगे तो 3.4 सेंटीमीटर से 5.3 सेंटीमीटर, तो इसके बीच में रेंज आ रही है कुछ। आप ये याद रखना है, चौंतीस से तिरपन millimetre, thirty four to fifty three millimetre long adult होते हैं, ठीक है। Wings beyond the tip of abdomen in males, ये पॉइंट ncert में दिया हुआ है और बहुत बच्चों को समझ में नहीं आता है। तो इसमें क्या है ना कि आप ये देखो, मेरे पास एक पेपर है, इसमें मैं बताऊंगा कैसे कैसे आपको पॉइंट्स है। आप ये समझो ये cockroach है, मैंने रफली बनाया, ये cockroach है, तो इसको जो विंग्स है, ये जो विंग्स है, इसका जो टिप है, ये विंग्स बना है, इसका जो टिप है मेल्स में वो एब्डोमेन से भी पार चला जाता है, मतलब एब्डोमेन से भी थोड़ा सा नीचे चला जाता है, उसको बोलते हैं टिप जो है एब्डोमेन से थोड़ा नीचे आया, ये सिर्फ होता है मेल्स में। तो ये ncert में दिया हुआ है कि टिप जो है विंग्स का एब्डोमेन से थोड़ा सा नीचे आ जाता है, तो ये मेल्स का कैरेक्टरिस्टिक है। अब सेगमेंटेड बॉडी, आपको पता है ये क्या है, ये सेगमेंटेशन शो करता है, पता है आपको एनलिडा, आर्थ्रोपोडा और कॉर्डेटा, तीन ऐसे फाइलम है जो सेगमेंटेशन शो करते हैं। इसमें ये सेगमेंटेशन शो करता है। इसमें क्या है, हेड है, थोरैक्स है, एब्डोमेन है। हेड मतलब ऊपर का पार्ट है, थोरैक्स मतलब बीच में नेक टाइप पार्ट है, और एब्डोमेन मतलब नीचे का पार्ट है, ट्रंक, ठीक है, ट्रंक टाइप पार्ट है, ट्रंक नहीं, ठीक है। तो अब देखते हैं हेड थोरैक्स एब्डोमेन में कितने कितने सेगमेंट है। तो हेड पता है आपको एक सेगमेंट है, अकेला एक हेड एक सेगमेंट है, ठीक है। थोरैक्स जो है वो तीन होते हैं, प्रोथोरैक्स, मेसोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स, आगे सीखेंगे हम लोग। एब्डोमेन जो दस सेगमेंट होते हैं, तो टोटल सेगमेंट कितने हुए, दस प्लस तीन प्लस एक। ये क्वेश्चन neet में आ सकते हैं क्योंकि ये कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, ncert में मेंशन नहीं तो सेगमेंट, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि हेड तीन है, हेड एक है, सॉरी हेड एक है, थोरैक्स तीन है, एब्डोमेन दस है, टोटल हो गया टोटल सेगमेंट्स फोर्टीन, ठीक है। ये पॉइंट भी क्लियर। हार्ड काइटिन का एक्सोस्केलेटन होता है, आपको पता है आर्थ्रोपोड्स, आप देखते हैं सेवेंटी फाइव परसेंट इंसेक्ट है पूरे वर्ल्ड में, तो इनका रीजन क्या है कि इंसेक्ट इतने प्रगतिशील हो गए, इतने वो इतने टाइम तक खुद को परस्यू कर पाए, मतलब खुद को जिंदा रख पाए, क्या रीजन है? रीजन है काइटिनियस एक्सोस्केलेटन। काइटिन किसका पॉलीमर है? एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन, ठीक है। तो काइटिन से क्या होता है दोस्तों, काइटिन एक हार्ड सब्सटेंस है, उसको डिग्रेड कर पाना मुश्किल है, ठीक है। लेकिन क्या होता है, काइटिन के इनके ऊपर प्लेट्स होते हैं, ठीक है। आपको ऐसा नहीं है कि पूरा बॉडी cockroach का काइटिन से लपेटा हुआ है, लपेटा नहीं हुआ है, वो प्लेट्स के फॉर्म में कवर्ड होते हैं। किसके फॉर्म में? प्लेट्स के फॉर्म में काइटिन उन पे लगा हुआ था। तो उस प्लेट्स को क्या बोलते हैं? उन प्लेट्स को ncert में वर्ड मेंशन है, उन प्लेट्स को बोलेंगे, क्या बोलेंगे? स्क्लेराइड्स। क्या बोलेंगे? स्क्लेराइड्स, ठीक है। अब ठीक है, अब ये भी मेंशन है, जो स्क्लेराइट ऊपर होंगे डोर्सल साइड पे, अब देखो हमको ऊपर से एक cockroach दिख रहा है, ठीक है, इसके जो ऊपर ऐसे प्लेट्स होंगे, ऐसे ऊपर प्लेट्स होंगे, इसे हम कहेंगे टर्गाइट्स। क्या कहेंगे? टर्गाइट्स। और जो नीचे के साइड पे प्लेट्स होंगे ना, मतलब हमारे जैसे हमारे पेट के स्टर्नम क्या है प्लेट्स है, तो उसे कहेंगे स्टर्नाइट्स, ठीक है। अब इसको याद कैसे करें, देखो ऐसे याद कर लो, डेट, क्या याद कर लो, डेट, डेट मतलब डोर्सल टर्गाइट, डोर्सल टर्गाइट, ठीक है। इसको याद कर लो save, sternite ventral, sternite ventral, ठीक है। ये ट्रिक बता दी मैंने, क्या आप एक याद कर लोगे दूसरा तो ऑटोमेटिक आ ही जाएगा। डेट मतलब डोर्सल टर्गाइट, ठीक है। हाँ, और ये जो प्लेट्स होती है ये ब्राउन कलर की होती है, एक्सोस्केलेटन होता है मतलब बाहर होती है, एक्सो मतलब बाहर, एंडो मतलब अंदर, एन मतलब अंदर और एक्स मतलब बाहर, ठीक है। ये सारी चीजें जनरल पॉइंट्स। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने पिंक से रेड कलर से लिखा हुआ है, dark pink colour, arthrodial membrane, tergite and sclerites joined by thin flexible articular membrane, इसे हम कहेंगे आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन। मतलब क्या होता है ना, आप देखो ऐसे बहुत सारे प्लेट्स है cockroach के बॉडी पे, ऐसे बहुत सारे प्लेट्स है, ऐसे लेटरल भी प्लेट्स है जिसे हम प्लूराइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं? प्लूराइट, लेटरल वाले को, लेकिन वो हमारे ncert में नहीं दिया हुआ है। डॉर्सल को कहेंगे टर्गाइट, नीचे की तरफ होंगे स्टर्नाइट, ठीक है। ऐसे ही नीचे होगा एक। अब ये ऊपर एक प्लेट है मेरे पास, नीचे एक प्लेट है, बॉडी बीच में cockroach की है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए ऊपर जो प्लेट है उसे कहेंगे टर्गाइट, नीचे जो प्लेट है उसे, उसे कहेंगे स्टर्नाइट। दोनों को जोड़ दिया है ऐसे, तो जोड़ने के लिए कोई मेम्ब्रेन चाहिए उसे, तो मेम्ब्रेन का नाम होता है जो आर्टिकुलेट करती है। आर्टिकुलेट मतलब क्या? जोड़ना, आर्टिकुलेट मतलब जोड़ना, आर्टिकुलर मेम्ब्रेन। और वो आर्थ्रोपोडा में मिलती है, इसलिए कहते हैं आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन। फ्लेक्सिबल होती है, याद रखना है, मेम्ब्रेन फ्लेक्सिबल होती है, थिन होती है, ठीक है। सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए, पूरा जनरल मॉर्फोलॉजी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने एक ही में कवर कर दिया। आप खुद इसे एक बार गो थ्रू कीजिए, वीडियो पॉज कीजिए, खुद याद करने की कोशिश कीजिए क्या क्या सेगमेंट्स थे, ठीक है। अब आ जाते हैं सीधा अगले पॉइंट पे, ठीक है। मॉर्फोलॉजी का ही अगला पॉइंट है ये। अब ये डायग्राम मैंने ncert का मैंने यहाँ पे चिपकाया हुआ है, देख सकते हैं। ये cockroach का बॉडी है, एक डायग्राम पूछेगा, भाई साहब ये डायग्राम पूछेगा, ये डायग्राम आएगा और मैं बताता हूँ कैसे याद करना है। देखो ये तो सबको पता है एंटीने, इसे क्या कहेंगे हम, फिलीफॉर्म एंटीने। फिलीफॉर्म एंटीने के ऊपर कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जो उसको आजू बाजू के सराउंडिंग्स के लिए हेल्प करते हैं कि आजू बाजू क्या चल रहा है, कैसे सेंस करे। तो उसके लिए ये कुछ एंटीने होते हैं, इसे हम कहेंगे फिलीफॉर्म एंटीने। क्या कहेंगे, फिलीफॉर्म एंटीने, ठीक है। अब आते हैं अगले पॉइंट, कंपाउंड आई। दिख रहा है, जैसे ही एंटीने खत्म हुए उसके नीचे लिखा है कंपाउंड आई। ये क्या है, कंपाउंड आई, इसके बारे में हम आगे स्टडी करेंगे। प्रोनोटम, प्रोनोटम के पहले हम देख लो यहाँ पे हेड है, ठीक है। हेड तो पता ही, समझ गया, इतना हेड है। ये प्रोनोटम क्या है, मैंने बताया था आपको थोरैक्स के तीन पार्ट है, प्रो मिसो मेटा। प्रो थोरैक्स का ही एक्सटेंशन होता है प्रोनोटम, प्रोनोटम, ठीक है, याद कर लेना ये प्रोनोटम। ये थ्योरी में नहीं दिया हुआ लेकिन डायग्राम में दिया हुआ है, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, लिखा है मैंने प्रोथोरैक्स का पार्ट है ये। मीसोथोरैक्स, बीच का थोरैक्स पता ही है। प्रोथोरैक्सिक लेग मतलब जो लेग प्रोथोरैक्स से निकले उसे कहेंगे प्रोथोरैक्सिक लेग। मेटाथोरैक्स दिख रहा है, मेटाथोरैक्स बीच का सेगमेंट, लास्ट का सेगमेंट, बीच का तो मीसो हो गया, लास्ट का मेटा हो गया। तो जो लेग्स मीसोथोरैक्स से निकले उसे कहेंगे मीसोथोरैक्सिक लेग, जो लेग मेटाथोरैक्स से निकले उसे कहेंगे मेटाथोरैक्सिक लेग। इजी है, ठीक है। एब्डोमेन लिखा हुआ है यहाँ पे, सारे एब्डोमेन के सेगमेंट्स है, मैंने बताया था आपको एब्डोमेन के कितने सेगमेंट्स है दोस्तों, दस सेगमेंट यहाँ पे देखो दिखा है, ठीक है, दस सेगमेंट एब्डोमेन के। ये एनल सर्की, ये क्या चीज़ होती है हम आगे देखते हैं। टेगमिना मतलब ये ऊपर वाले विंग्स टेगमिना, नीचे वाले विंग्स हिंड विंग जो है ये, और ये है फोर विंग्स, ठीक है। अब ये डायग्राम याद हो गया। एंटीने दो लगे हुए हैं, उसके नीचे कंपाउंड आए, उसके नीचे हेड है, हेड के नीचे प्रोनोटम है। प्रोनोटम क्या है, प्रोथोरैक्स का पार्ट है, उसके नीचे मेसोथोरैक्स है, उसके नीचे मेटाथोरैक्स है। प्रोनोटम से जो पेयर निकले उसे कहेंगे प्रोथोरैसिक प्रोथोरैसिक लेग, मिसोथोरैक्स से जो निकले उसे कहेंगे मिसोथोरैसिक, और जो मेटा से निकले उसे कहेंगे मेटाथोरैसिक। जो विंग्स है, दो विंग्स है, एक को कहेंगे टेगमिना, एक को कहेंगे हिंड विंग, इसको क्या कहेंगे, फोर विंग भी बोल सकते हैं। एब्डोमेन के दस सेगमेंट है, एनल सर्की भी है। एक्सटर्नल फीचर्स कहेंगे इसे cockroach के, ठीक है। ये डायग्राम तो आपका स्टडी पूरा अच्छे से हो गया। अब देखो क्या होता है, हेड जो है ना ट्रायंगुलर है, इसका हेड क्या है, ट्रायंगुलर, और राइट एंगल पे ये ncert में दिया हुआ है, बच्चों को समझता नहीं है कि हेड भाई ट्रायंगुलर तो है लेकिन राइट एंगल पे कैसे आया हेड। तो देखो क्या होता है, मैं बताता हूँ डायग्राम एंड में समझता नहीं बच्चों को कि हेड ट्रायंगुलर कैसे है। तो देखो ये हम देखो लेटरल जो देख रहे हैं cockroach का, ये cockroach की बॉडी है, ठीक है, cockroach की बॉडी है, यहाँ पे उसका सर है, लेकिन ये जो सर होगा ना वो कभी भी ऐसा नहीं होता, जैसे जैसे आपने देखा होगा सांप ऐसे ऐसे चलता है, ऐसे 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 ऐसे, तो उसका सर भी नीचे ऐसा क्रोल होता है, लेकिन इसका सर जो ऐसे नहीं होता, इसका सर कैसे होता है, इसका सर होता है ऐसे, समझा। मतलब ये cockroach की बॉडी है और इसका सर नीचे की तरफ है, ठीक है, मतलब राइट एंगल पे उसके बॉडी से, इसको हाइपोग्नेथस भी बोलते हैं, और लॉन्जिट्यूडनल एक्सिस ऑफ द बॉडी के राइट एंगल पे, मतलब ये एक्सिस के राइट एंगल पे सर है। मतलब देखो आप, अगर cockroach आपको दिख रहा है ऊपर से ऐसा, मतलब उसका सर नीचे की तरफ है, ठीक है, ये राइट एंगल पे हो गया। तो ये पॉइंट भी आपको हो गया क्लियर पूरा का पूरा। हेड क्या है, हेड के हेड जो है जब वो एम्ब्रियोनिक स्टेज में होता है, किसमें होता है, एम्ब्रायोनिक स्टेज, या फिर जब वो निम्फल मतलब बड़ा हो रहा होता है, ठीक है, बाद में बताऊंगा क्या होता है निम्फल स्टेज। तो सिक्स सेगमेंट्स होते हैं तब, कितने होते हैं हेड के सिक्स सेगमेंट, याद रखना ये पॉइंट, डेटा डेटा डेटा। छह सेगमेंट होते हैं हेड के, कब होते हैं, जब वो बचपन में होता है तब उसके हेड के छह सेगमेंट होते हैं, लेकिन बाद में क्या होता है, हमने देखा बाद में कितना है, एक ही सेगमेंट है, मतलब छह सेगमेंट जो है आपस में जुड़ गए, छह सेगमेंट थे, तीन ये थे, तीन ये थे, सारे जुड़ गए और बना लिया एक सेगमेंट। जैसे हमारे इसमें होता है, हमारे इसमें कार्टिलेज जो है जुड़ जुड़ के कुछ रीमोल्ड होके हमारे इसमें पहले 306 बोन, सॉरी कार्टिलेज बोल रहा हूँ, बोन, पहले 306 बोन होते हैं, लेकिन बाद में कितने बन जाते हैं हमारे इसमें बोन, 206 बोन, बोन कम हुए ना, मतलब कुछ ना कुछ फ्यूज हुआ, ठीक है। ऐसा ही इसमें छह सेगमेंट रहते हैं जो फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। आपको ये पॉइंट याद रखना है ncert में, छह सेगमेंट होते हैं टोटल बचपन में, ठीक है। हेड जो है छह सेगमेंट से फ्यूज हुआ हुआ पार्ट है, ठीक है। फ्लेक्सिबल है, वो अपना सर कहीं भी घुमा सकता है। क्यों फ्लेक्सिबल है? उसका फ्लेक्सिबल नेक है। फ्लेक्सिबल नेक से क्या होता है, वो अपना सर कोई भी डायरेक्शन में घुमा सकता है, जिसको हम कहेंगे मोबाइल हेड। क्या कहेंगे, मोबाइल हेड, ठीक है। अब आते हैं अगले पॉइंट पे, a pair of compound eyes, ये मैंने बताया था आपको कंपाउंड आई, लेकिन याद रखना है ncert में मेंशन है, मैंने ए क्यों बनाया रेड से, क्योंकि a pair of compound eyes, एक ही पेयर है कंपाउंड का, मतलब दो आए कंपाउंड, एक और दो, दिख रहा है, एक और दो, एक ही पेयर है, ठीक है। और ये जो होते हैं वो मेम्ब्रेनस सॉकेट से आते हैं। मेम्ब्रेनस सॉकेट, सॉकेट मतलब वो ऐसे खाली जगह जहाँ से आई, हमारे इसमें रहता है ना आई बॉल का सॉकेट, वैसे ही यहाँ पे मेम्ब्रेनस सॉकेट है जहाँ से आई निकलते हैं, ठीक है। एंटीना, एंटीना जो होता है सेंसर रिसेप्टर्स होते हैं उसके ऊपर, मैं बताया था पहले आपको, ठीक है। सेंसरी रिसेप्टर्स एंटीना के ऊपर होते हैं, ठीक है। थोरैक्स, मिसोथोरैक्स, प्रोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स बताया मैंने, सीक्वेंस थोड़ा उल्टा लिखा मैंने, पहले प्रो फिर मिसो फिर मेटा, ठीक है। कैसे याद रखना है, प्रो मतलब क्या, पहले होता है, प्री, प्री से प्रो, प्री मतलब पहले, मेटा मतलब एकदम लास्ट, ये याद रखो। कभी भी कोई भी पूछे कि सेगमेंट में पूछे, किसी चीज में पूछे, प्रो मतलब पहले होता है, मीसो मतलब बीच का होता है, मेटा मतलब एकदम लास्ट का होता है। ये बिठा लो बीच में, प्री मतलब या प्रो मतलब पहले, मीसो मतलब मिड, मतलब मिड में, और मेटा मतलब लास्ट, ठीक है, टर्मिनल। अब याद रखो ये each thoracic segment has one pair of walking legs, मैंने बताया था आपको। हर थोरेसिक सेगमेंट में आपको दिख रहा है एक टांग यहाँ से, एक टांग यहाँ से, एक टांग यहाँ, एक टांग यहाँ, एक टांग यहाँ, एक टांग यहाँ, मतलब टोटल लेग्स कितने इसके बाद, छः, छः उसके पास लेग्स है जो थोरेसिक सेगमेंट से निकल रहे हैं, ठीक है। एक पेयर ऑफ थोरेसिक लेग्स, एक पेयर ऑफ लेग्स जो है हर थोरेक्स का सेगमेंट से निकल रहा है, मतलब मिसोथोरेक्स से एक, प्रोथोरेक्स से एक और मेटाथोरेक्स से एक पेयर निकल रहा है, मतलब दो पेयर निकल रहे हैं, ठीक है। दो पेयर ऑफ विंग्स है, ठीक है, टू पेयर ऑफ विंग्स, मतलब एक विंग यहाँ पे, एक विंग यहाँ पे, वो बन गया एक पेयर, सेकंड विंग यहाँ पे, सेकंड विंग यहाँ पे, दो बन गया सेकंड पेयर। उसे कहेंगे क्या, फोर विंग्स, हिंड विंग्स। जो विंग्स, जो विंग्स मीसोथोरैक्स से निकलेंगे, किससे निकलेंगे दोस्तों, मीसोथोरैक्स से, उसे कहेंगे क्या कहेंगे, फोर विंग्स। क्या कहेंगे, फोर विंग्स। क्या कहेंगे, फोर विंग्स देखो ये ऊपर का सेगमेंट है तो ये यहाँ पे तो लग रहा है, ये ऊपर यहाँ तक प्रोथोरैक्स है, कहाँ तक, यहाँ तक प्रोथोरैक्स है, उसके बाद मिसोथोरैक्स स्टार्ट हो रहा है। तो याद रखना है जो विंग्स मिसोथोरैक्स से स्टार्ट होंगे उसे कहेंगे फोर विंग्स। कभी भी याद रखो, फोर मतलब आगे, फोर मतलब फर्स्ट, फोर मतलब फर्स्ट, और हिंड मतलब सेकंड, हिंड मतलब सेकंड। अपना भी देखो, हम जो फोर आर्म्स मतलब हमारे जो ये फोर लिम्स है वो क्या है, हाथ है, क्योंकि वो पहले आते हैं, और हिंड लिम्स क्या है, जो पैर है, ठीक है। वैसे इनमें फोर विंग्स है जो पहले आते और हिंड विंग्स है जो बाद में आते। अब नया पॉइंट, फोर विंग्स को हम, फोर विंग्स को हम कहेंगे टेगमिना, ये याद रखना है, ncert में दिया हुआ है। फोर विंग्स को क्या कहेंगे, टेगमिना कहेंगे, क्या कहेंगे, टेगमिना कहेंगे, ठीक है। ये कैसे होते हैं, डार्क कलर दिख रहा है यहाँ पर डायग्राम में, डार्क कलर के होते हैं, डार्क कलर के, ओपेक होते हैं, उनके थ्रू लाइट पास नहीं हो सकती। कवर्स हिंड विंग्स, ये इतने बड़े होते हैं, हिंड विंग को अपने नीचे दबा लेते हैं, छुपा लेते हैं, अपनी राह, अपने पनाह, पनाह देते, पनाह, ठीक है। तो देखते हैं कि इसके क्या क्या नाम्स थे। फोर विंग्स को क्या कहेंगे, मिसोथोरैक्सिक विंग्स कहेंगे, क्योंकि वो मिसोथोरैक्स से आए हुए, उसे और क्या कहेंगे, टेगमिना कहेंगे, ठीक है। लेकिन वो फ्लाइट में हेल्प नहीं करते, मतलब उड़ने में वो काम नहीं आते, ठीक है। तो सेकंड पेयर ऑफ विंग्स है, जिसे हम कहेंगे, क्या कहेंगे, जिसे हम कहेंगे हिंड विंग्स। हिंड विंग्स जो है ना वो ट्रांसपेरेंट होंगे, कैसे होंगे, ट्रांसपेरेंट, लेकिन वो मेम्ब्रेनस भी होंगे, ट्रांसपेरेंट, मेम्ब्रेनस और यूज्ड इन फ्लाइट, मतलब ट्रांसपेरेंट है वो, उसके थ्रू लाइट पास हो सकती है मेम्ब्रेन के जैसे, और हल्की होने के कारण, मेम्ब्रेन के जैसे होने के कारण वो फ्लाइट में यूज होते हैं। फ्लाइट मतलब उड़ने में। तो अगर क्वेश्चन आ जाए neet में, उड़ने में कौन से विंग्स यूज होंगे, हम कहेंगे हिंड विंग्स। हिंड विंग्स कहाँ से आते हैं, मेटाथोरैक्स से आते हैं, तो उसे हम क्या कहेंगे, मेटाथोरेसिक विंग्स। ऊपर वाले विंग्स फोर विंग्स, नीचे वाले विंग्स, विंग्स हिंड विंग्स। ऊपर वाले को कहेंगे मेसोथोरेसिक, नीचे वाले को कहेंगे मेटाथोरेसिक। तो चलिए अगले सेगमेंट में, तो आगे हम माउथ पे। माउथ हमारा, हमें पता है माउथ के बहुत सारे पार्ट्स है इसके, ठीक है। उसमें जो इसका अपरेटस है वो है बाइटिंग एंड चीविंग टाइप। क्या है, बाइटिंग एंड चीविंग, मतलब बाइट करता है, च्यू करता है। बहुत सारे होते हैं ऐसे, जैसे कि लैपिंग होता है। लैप मतलब ऐसे करना, पता है ना आपको कैसे करते हैं लैप, मतलब हम जैसे आइसक्रीम खाते हुए करते हैं ना, वैसे लैप करना, ऐसे खींचना अंदर थ्रू टंग। लेकिन ये बाइट करता है, बाइट बाइट करके चबाता है ऐसे ऐसे ऐसे, और फिर खाता है, च्यू करके खाता है, ठीक है। आप देखते हैं इसके पार्ट्स, मैंने डायग्राम बनाया हुआ है, लेकिन ये डायग्राम में लेबलिंग नहीं की, क्योंकि लेबलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। लेबलिंग देखो कैसे करना है, ठीक है। मैं, मैं कैसे करता हूँ देखो। अब ये ऊपर का पार्ट है, ठीक है, ये ऊपर का पार्ट है। अब मैं इसको नाम दे दूंगा लेब्रम। क्या दे दूंगा, लेब्रम। और सेम उसके नीचे जो बड़ा पार्ट है उसे हम, मैं कह दूंगा लेबियम। अब मेरे को, मेरे को कैसे याद है देखो, मैं बताता हूँ पहले ट्रिक, ट्रिक। लेब्रम मेरे को थोड़ा हेवी लगता है लेब्रम, तो मैं उसको ऊपर रखता हूँ, ठीक है, लेब्रम। या फिर मेरे को पता है इसमें आर आता है, ठीक है, आर आता है लेब्रम में, तो आर तो बाद में ही आता है, ऊपर है आर, ठीक है, एक देखा जाए तो एबीसीडी में, तो ये ऊपर, आई नीचे है तो लेबियम, ठीक है। अब देखो ये जो दिखे आपको दोनों बाजू में दिख रहे आपको, दिख रहे, ये है क्या, मैंडिबल। क्या है ये? मैंडिबल, ठीक है। अब मैंडिबल में यहाँ पे इनसाइड में दो पार्ट दिए हुए हैं, वो बहुत बच्चे इग्नोर कर देंगे, लेकिन आप नहीं करोगे क्योंकि आपने ये वीडियो देखा हुआ है। क्या ग्राइंडिंग है ये रीजन, और ये रीजन है इंसाइसिंग। आप इनसाइड देख लीजिए, ठीक है, स्पेलिंग के लिए। दो रीजन्स होते हैं इसमें, एक ऊपर का रीजन होता है, एक नीचे का रीजन। ऊपर के रीजन को कहेंगे ग्राइंडिंग रीजन, नीचे के रीजन को कहेंगे इंसाइसिंग रीजन, ठीक है। ये बीच में होता है ये हमारा छोटू सा हाइपोफेरिंग्स। ये टंग जैसा काम करता है, किसके साथ का काम करता है? टंग, टंग, टंग है ये, मीडियन टंग है। क्या है ये? टंग। याद रखो, किसने पूछ लिया कॉकरोच के टंग को क्या कहेंगे? हाइपोफेरिंग्स। हमारे टंग के इक्विवेलेंट कॉकरोच में क्या है? हम कहेंगे हाइपोफेरिंग्स। ये जो लंबे लंबे ऐसे हुक जैसे बने हुए हैं ना, मैक्सिले, क्या कहेंगे? मैक्सिले, ठीक है। तो अब याद रखना क्या है, लेब्रम एक है, हाइपोफेरिंग्स एक है, लेबियम एक है। पेड़ कौन से कौन से? मैंडिबल दो है, मैक्सिले दो है, मैंडिबल दो है, मैक्सिले दो है। तो याद कैसे करें? हाइपोफेरिंग्स एक एक है, ठीक है, लेब्रम एक है, लेबियम एक है, मैंडिबल दो है, मैक्सिले दो है, ऐसा, ठीक है। ये याद करने की टेक्निक बताइए। तो आप देख रहे होगे ncert में उसी के बाजू में एक डायग्राम दिया हुआ है जिसमें लिखा हुआ है ओसिलस। देखिए, देखा आपको डायग्राम, उसके बाजू में लिखा हुआ है ओसिलस। ये बहुत बच्चे इसे इग्नोर करने के ओसिलस क्या है, ये एक वेस्टिजियल पार्ट था, लेकिन आप कुछ काम का नहीं है। वेस्टिजियल आई लाइक स्ट्रक्चर था जो अभी कुछ काम का नहीं है। ओसिलस बोल के एक दिया हुआ है, जो माउथ पार्ट का डायग्राम है ना उसके बाजू में ही, तो आपको समझ के लेना है कि वो क्या है, वो एक वेस्टिजियल स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब आता है एब्डोमेन पे। एब्डोमेन टोटल दस सेगमेंट है, कितने बताया? दस सेगमेंट है। स्पेशल पॉइंट, ये मैंने ncert के तीन लाइन लिखे हुए, आपके ncert में लिखे होंगे, सब ढंग से पढ़िए, ठीक है। मैं समझाऊंगा अभी क्या क्या लिखा है। फीमेल्स में जो सेवन स्टर्नम है वो बोट शेप्ड है, ये तो फैक्ट हो गया। फीमेल्स में जो सेवन स्टर्नम, सेवन मैंने बताया स्टर्नम नीचे वाला पार्ट, ऊपर वाला टर्गम या टर्गाइट, नीचे वाला स्टर्नम या स्टर्नाइट, वो कैसा है? बोट शेप्ड है। कैसा है वो? बोट के शेप के समान है वो। अब क्या होता है, जो सेवेंथ वाला स्टर्नम है ना दोस्तों, सेवेंथ वाला स्टर्नम दोस्तों, वो एट्थ वाले और नाइन्थ वाले स्टर्नम के साथ मिलके क्या बना लेगा? ब्रूड पाउच बना लेगा दोस्तों। क्या बना लेगा? ब्रूड पाउच, जिसे हम कहते हैं जेनिटल पाउच। क्या कहेंगे? जेनिटल पाउच। क्या मैं बताया मैंने, जो सातवां स्टर्नम है फीमेल्स में वो बोट शेप्ड है, वो आठवें और नौवें के साथ मिलकर बना लेगा ब्रूड पाउच और जेनिटल पोर, जो ओपन होता है एंटीरियरली, मतलब उसका ओपनिंग है कहाँ पे? उसके मुंह की तरफ, एंटी ऊपर की तरफ, एंटीरियरली इनटू गोनोपोर्स, स्पर्मेथिकल पोर्स और कोलेटरल ग्लैंड्स, तीन जगह उसको ओपनिंग है। ये क्वेश्चन neet में आने की पॉसिबिलिटी है क्योंकि आज तक ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया। क्या फीमेल में सातवां स्टर्नम जो है बोट शेप्ड है, वो आठवें और नौवें के साथ मिला के ब्रूड पाउच है, जेनिटल पाउच बनाता है। ओपन कहाँ पे होता है? तीन जगह ओपन होता है। एक तो होता है गोनोपोर में, एक होता है स्पर्माथेकल पोर्स में, एक होता है कोलेटरल ग्लैंड्स। क्या होता है? कोलेटरल ग्लैंड्स। ये कोलेटरल ग्लैंड्स का फंक्शन क्या है देखो, कोलेटरल ग्लैंड जो होते हैं ना, कोलेटरल ग्लैंड्स, उनका फंक्शन यही है सिर्फ कि वो जो है सिर्फ जो अपना ऊथेका, अपना ऊथेका बोल रहा हूँ, जो एग्स, एग्स होते हैं, एग्स, ठीक है, जो एग्स होते हैं उसके ऊपर वो लेयर सिक्रेट करते हैं प्रोटेक्शन के लिए या जो भी कह लो उसको एनकेस करने के लिए। तो वो होता है फंक्शन कोलेटरल ग्लैंड्स का, ठीक है, फीमेल्स में। अब मेल्स में देखते क्या है, मेल्स में जेनिटल पाउच होता है, लेकिन किससे बनता है वो? वो बनता है नाइन्थ और टेंथ टर्गा से। किससे? नाइन्थ और टेंथ टर्गा, टर्गा मतलब क्या, ऊपर वाला, हाँ, और नाइन्थ स्टर्नम से। तो याद रखना है, नौवा दसवां टर्गा और नौवा स्टर्ना, नौवा दसवां टर्गा और नौवा स्टर्ना, ठीक है। कंटेन्स डोर्सल एनस, याद रखना ये हुआ, डोर्सल ऊपर की तरफ एनस होता है, ऊपर की तरफ एनस होता है, dorsal anus. Ventral male genital pore, नीचे की तरफ वेंट्रल साइड पे होगा मेल का जेनिटल पोर, जैसे ऊपर था फीमेल का, ठीक है। और गोनैपोफाइसिस, ये तो मेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, गोनैपोफाइसिस एक मेल एक्सटर्नल जेनिटेलिया है, हमारा जैसा पेनिस होता है वैसे ही एक इनका गोनैपोफाइसिस है, ठीक है। तो ये दो पॉइंट हो गए। अब मेल, मेल जो है, मेल के पास शॉर्ट थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है, जिन्हें हम कहेंगे स्टाइल्स, फिर एब्सेंट इन फीमेल्स। ये neet में आया हुआ क्वेश्चन है एक दो बार, जैसे कैसे याद रखे, देखो मैंने कैसे याद रखा है, मैन के पास मतलब स्टाइलिश मैन, ऐसा याद रखो, स्टाइलिश मैन, क्या स्टाइलिश मैन मतलब मैन के पास एनल स्टाइल है, मैन मतलब मेल, सॉरी मेल के पास एनल स्टाइल है, फीमेल्स के पास नहीं है। Females are not stylish, males are stylish, man stylish, stylish man, ठीक है, ये ऐसे याद रखना है, स्टाइलिश मैन, ठीक है। तो मतलब उनके पास स्टाइल है, एनल स्टाइल, लेकिन फीमेल के पास वो एब्सेंट है, ठीक है। और लेकिन एक होता है एनल सर्की बोल के, क्या होता है एनल सर्की, ये क्या होता है मेरे दोस्तों, एनल सर्की जो है वो भी ऐसे ही स्ट्रक्चर्स है जो सेंसेशन मतलब आजू बाजू के गतिविधियों का सेंसेशन करते हैं, वाइब्रेशन हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है, तो वो बॉडी को बताते हैं कि हाँ पीछे कुछ है, पीछे कोई हमारे आ रहा है, ऐसे, तो वो एनल सर्की का काम है। तो वो भी एक सेगमेंट, वो भी एक पेयर होता है एट टेंथ सेगमेंट, कहाँ पे होता है ये टेंथ, लेकिन ये दोनों में होता है, both male and females, male and female, male and female. तो ये चार पॉइंट रिवाइज करो जल्दी से। माउथ पार्ट तो रिवाइज कर लिए सारे, दो मैक्सिले, दो मैन, दो मैंडिबल, दो मैक्सिले, एक, एक लेब्रम, लेबिया, लेब्रम, हाइपोफैरिंक्स, लेबियम, ठीक है। अब इसमें इसको रिवाइज कर लो। फीमेल्स में सेवन्थ वाला जो होता है वो बोट शेप होता है, एट नाइन के साथ मिला के वो ब्रूड पाउच बना देता है, उसके साथ वो तीन ओपनिंग खोलता है, गोनोपोर्स, स्पर्माथिकल पोर्स और कोलेटरल ग्लैंड्स। मेल्स में, मेल्स में जेनिटल पाउच होता है, नाइन टेन टेन टर्गा होता है और नाइन्थ स्टर्ना होता है। Contain dorsal, anus, ventral, male genital pore and gonapophysis, ठीक है। मेल बियर्स, मेल में क्या होता है, शॉर्ट थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, जैसे हम कहेंगे एनल स्टाइल्स, तो इससे याद क्या हो गया, मेल स्टाइलिश है, मैन स्टाइलिश है, स्टाइलिश मैन है, सिर्फ मेल्स के पास होते हैं एनल स्टाइल्स। लेकिन जो एक एनल स्टाइलिश जो होगा वो होगा सिर्फ मेल्स में स्टाइलिश मैन, और जो एनल सर्की है वो होगा बोथ मेल्स एंड फीमेल्स में। कहाँ पे होगा ये, टेंथ सेगमेंट पे, कहाँ पे होगा, टेंथ सेगमेंट में। तो ये भी हो गया हमारा अगला सेशन डन। अब आते हैं हम अगले अगर आपने सेशन अब तक लाइक नहीं किया, लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करके जाइए और बताइए मुझे आपको ये वीडियो कैसा लगा। ऐसे वीडियो आपको चाहिए होगा तो मुझे बताइए। अगर सेशन अच्छा नहीं लगा तो डिसलाइक करके पक्का जाइए, लेकिन कुछ ना कुछ करके जाइए जिससे मुझे समझेगा कि आपको जो ये सेशन है वो अच्छा लगा कि नहीं। अब देखते हैं एनाटॉमी, डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या क्या है, ठीक है। अब मैं बताऊंगा पूरा एक डिटेल टू डिटेल, ठीक है। डाइजेस्टिव सिस्टम हमारे ऐसा ही है, ठीक है, थोड़ा फार, ठीक है। अब देखो क्या होता है, ये माउथ है, क्या है ये माउथ है, माउथ से उसने खाना खाया, ठीक है, क्या किया, खाना खाया। अब वो कहाँ आएगा, शॉर्ट फैरिंग्स में आएगा। कहाँ आएगा, शॉर्ट फैरिंग्स, जैसे हमारे, हमारे उसमें होता है, शॉर्ट ट्यूबुलर फैरिंग्स पे खाना आ जाएगा। यहाँ से क्या होगा, फैरिंग्स से हमारे, हमारे इसमें कहाँ पे आता है, इसोफेगस में आता है, तो इसके इसमें भी इसोफेगस में आएगा। लेकिन हमारे पास क्या होता है, माउथ में सलाइवा मिक्स होता है, इसके पास भी क्या है, सलाइवरी ग्लैंड्स है। देखो सलाइवरी ग्लैंड्स है इसके पास, क्या है, सलाइवरी ग्लैंड्स। कितने हैं इसका सलाइवरी ग्लैंड, दो पेयर है, दो पेयर, मतलब कितने सलाइवरी ग्लैंड हो गए, चार आ गए, चार सलाइवरी ग्लैंड हो गए, ठीक है। हम्म, अब देखो इसका, इसका सलाइवरी रिजर्वायर, क्या है, सलाइवरी रिजर्वायर दिख रहा है आपको, ये जो दिख रहा है ना, ये जो दिख रहा है, ये यहाँ पे सलाइवा बहुत सारी मात्रा में या अमाउंट में स्टोर होता है, तो इसे हम कहेंगे सलाइवरी रिजर्वायर। क्या कहेंगे, सलाइवरी रिजर्वायर, ठीक है। इसके बाद खाना आपको पता है इसोफेगस में आएगा। हमारे इसमें क्या होता है, माउथ से खाते हैं, फैरिंग्स में जाता है, फैरिंग्स से जाता है इसोफेगस में, जो एक शॉर्ट ट्यूब है, हम इसमें भी ऐसे होता है, फैरिंग्स से आता है, फिर माउथ से आता है फैरिंग्स में, फिर इसोफेगस में। लेकिन आपको पता है हमारे इसमें स्टमक में जाएगा, तो इसके पास ऐसा कुछ स्टमक नहीं है, लेकिन एलिमेंट्री कैनाल को तीन पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, ठीक है। वो होता है फोरगट, मिडगट, हिंडगट। क्या होता है, फोरगट, मिडगट, हिंडगट। क्या होता है, फोरगट, मिडगट, हिंडगट। सेम वैसे ही जो पीछे हमने देखा था, फोर मतलब क्या, फर्स्ट, मिड मतलब बीच का, हिंड मतलब लास्ट का, ठीक है। अब इसमें जो ध्यान देने की बात है, फोरगट अब स्टार्ट हो गया यहाँ पे, ठीक है। अब क्या होता है, क्रॉप है इसका, क्रॉप एक ऑर्गन है जिसका नाम है क्रॉप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है, क्रॉप, दिख रहा है बड़ा थैली जैसा, क्या है, बड़ा थैली जैसा, इसको कहेंगे क्रॉप कहेंगे। यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, ये बहुत बड़ा ऑर्गन होता है क्रॉप, जिसमें फूड स्टोर होता है। क्या होता है, फूड, फूड का स्टोरेज होता है क्रॉप में। क्या होता है, फूड का स्टोरेज होगा क्रॉप में। आप क्रॉप से जैसे ही आप आगे बढ़ोगे, खाना क्रॉप से जाएगा गिजार्ड में। किसमें जाएगा, गिजार्ड। गिजार्ड का और एक नाम दिया हुआ है ncert में, जिसे हम कहेंगे प्रोवेंट्रिकुलस। क्या कहेंगे, प्रोवेंट्रिकुलस गिजार्ड में, ठीक है। अब यहाँ तक समझ में आ गया। अब ये कुछ पॉइंट देख लेते हैं। पहला पॉइंट, फोरगट, मिडगट, हिंडगट में डिवाइडेड है। किसमें, फोरगट, मिडगट, हिंडगट। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ncert में मेंशन है, बहुत बच्चे छोड़ देंगे। फोरगट जो है उसको लाइन किया है क्यूटिकल ने। किसने लाइन किया है, क्यूटिकल ने फोरगट को लाइन किया हुआ है। Foregut is lined by cuticle. अगला पॉइंट, गिजार्ड को हम कहेंगे प्रोवेंट्रिकुलस या ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग ऑर्गन। क्या कहेंगे, प्रोवेंट्रिकुलस या ग्राइंडिंग ऑर्गन। क्रॉप को क्या कहा था, सैक लाइक ऑर्गन, स्टोरिंग के लिए होता है। गिजार्ड में इंपॉर्टेंट पॉइंट, गिजार्ड में आउटर सर्कुलर थिक मसल होंगे। क्या होंगे, बाहर की साइड पे एक थिक मसल होंगे जो होंगे सर्कुलर, गोल।
दिख रहा है आपको यहाँ पे क्रॉप सैक लाइक स्ट्रक्चर है, उसका गिजार्ड आउटर जो है वो थिक सर्कुलर मसल वाला स्ट्रक्चर है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आ रहा है ना मेरे दोस्तों कि हमारे पास मुंह में दांत होते हैं, इनके पास गिजार्ड में दांत है। कितने दांत है? छह दांत। दांत किससे बने हुए हैं? काइटिन से बने हुए हैं। यहाँ पे भी काइटिन, उनका बाहरी पूरा सतह काइटिन का है, यहाँ पे भी वो काइटिन के दांत लेकर बैठे, सब कुछ काइटिन का है। हमारे दांत में तो बहुत सारी चीज़ें होती है, ऊपर की तरफ एक बहुत हार्ड एनामल होता है, हार्डेस्ट सब्सटेंस है हमारे बॉडी का एनामल। सिक्रेट कौन करता है उसे? सिक्रेट करता है हमारे बॉडी में एनामल को एमिलोब्लास्ट सेल्स, ठीक है। अब यहाँ तक समझ गया आपको। और यहाँ पे एक और पॉइंट है, हिंडगट जो होगा ना, लास्ट का पॉइंट, हिंडगट जो है लास्ट का, वो मोटा होता है, ब्रॉड होता है, थोड़ा सा फैला हुआ होता है मिडगट के कंपैरिजन में। आप देखो पूरा डाइजेस्टिव आपको एक झटके में समझ में आ जाएगा। खाना खाया, खाना गया मुंह में, माउथ से एंटर किया, सलाइवरी ग्लैंड से, देख रहे हैं सलाइवरी ग्लैंड्स, आपको ये कहीं लाइन नहीं मिलेगा इन साइड में कितने सलाइवरी ग्लैंड्स है। लेकिन मेरे दोस्तों आपको दिख रहा होगा डायग्राम में, ये एक सलाइवरी ग्लैंड है, ये एक सलाइवरी ग्लैंड है, ये एक सलाइवरी ग्लैंड है, ये एक। तो आपको अगर क्वेश्चन आ गया how many pairs of salivary glands, आप बोलते रह जाओगे ncert में है नहीं, ncert में है नहीं, और ये रह जाएगा ncert में इसका चार सलाइवरी ग्लैंड्स है, दो पेयर से है, ठीक है। इसका सलाइवरी रिजर्वायर भी है जहाँ पे बहुत अमाउंट में सलाइवा स्टोर होता है। रिजर्वायर मतलब क्या है? स्टोरेज। अब वहां से माउथ से खाना आ गया फेरिंग्स में, फेरिंग्स आपको पता है इसोफेगस में आता है, इसोफेगस से खाना आ गया क्रॉप में, क्रॉप क्या है? एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है जो खाना स्टोर करता है। क्रॉप से आ गया गिजार्ड में, गिजार्ड दिख रहा है यहाँ पे, गिजार्ड, गिजार्ड को क्या कहेंगे? प्रोवेंट्रिकुलस, प्रोवेंट्रिकुलस। गिजार्ड में बाहरी सतह पे आउटर सर्कुलर मसल्स होंगे जो थिक होंगे, क्योंकि उसे ग्राइंडिंग करना है। गिजार्ड क्या करता है? ग्राइंड करता है, ग्राइंडिंग ऑर्गन तोड़ता है। उसका दांत है, दांत ऐसे कुछ दांत होते हैं उसके पास ऐसे, ठीक है, जो काइटन के बने हुए रहते हैं। कितने किसके बने हुए रहते हैं? काइटन, याद रखना है, काइटन स्टिथ होते हैं। उसके बॉडी में सब कुछ काइटन का ही है, टाइटन का नहीं, काइटन का, ठीक है। और ये जो ये दिख-, दांत दिख रहे हैं ना आपको मेरे दोस्तों, दांत जो दिख रहे हैं ये कितने होते हैं? ये होते हैं छः। कितने? छः, याद रखना है, छः दांत होते हैं इसके पास। तो पूरा खाना उसने पचा लिया नहीं, ग्राइंड कर लिया पूरा खाना और नीचे भेज दिया। और ये जो पूरा फोरगट था, अब ये मिडगट आ रहा है। फोरगट और मिडगट, फोरगट और मिडगट के जो जंक्शन में है वो है हेपेटिक सीके। हेपेटिक सीके को क्या कहेंगे? गैस्ट्रिक सीके भी कहेंगे। क्या कहेंगे? गैस्ट्रिक सीके, जो डाइजेस्टिव जूस सिक्रेट करते हैं। Hepatic caeca also called as gastric caeca. कितने होते हैं? Six to eight hepatic caeca are found. Six to eight hepatic caeca मिलते हैं टोटल। कितने? Six to eight hepatic caeca. NCERT में दिया हुआ है। ये ब्लाइंड ट्यूबुल्स है। ब्लाइंड ट्यूबुल्स मतलब जिनका डायरेक्शन नहीं है, किधर भी छोड़ देंगे वो, ठीक है, या फिर जो एंडलेस है, ठीक है, एंड्स नहीं है, फ्री एंड्स है उनके, फ्री एंड्स, ठीक है। अब देखो हेपेटिक सीके यहाँ पे कहाँ पे, फोर गट और मिड गट के जंक्शन में हेपेटिक सीके कितने हैं, छः से आठ हेपेटिक सीके। हेपेटिक सीके का काम क्या है, उनके पास डाइजेस्टिव जूस है, जो डाइजेस्टिव जूस वो खाने के अंदर छोड़ देंगे, ठीक है, गैस्ट्रिक जूस कहेंगे उसे हम, ठीक है, डाइजेस्टिव जूस। हेपेटिक सीके का और एक नाम है गैस्ट्रिक सीके। अब आते हैं मिडगट। मिडगट का एक और नाम दिया हुआ है यहाँ पे दोस्तों, देखो सिर्फ डायग्राम में दिया हुआ है ये मेसेंटेरॉन। क्या है, मेसेंटेरॉन। मेसेंटेरॉन मतलब मिडगट ही है। वहां से खाना आया, खाना आया, फिर आया हिंडगट में। अब मिडगट और हिंडगट के जंक्शन में और कुछ ट्यूबुल्स है, उसे कहेंगे मैल्फिजियन ट्यूबुल्स। क्या कहेंगे, मैल्फिजियन ट्यूबुल्स। आप मैंने यहाँ पे बनाया, बताया हुआ है मैल्फिजियन ट्यूबुल्स जो होते हैं येलो होते, येलो कलर के होते, थिन होते, थिन होते, येलो कलर के होते। एक्सक्रीशन, जो उसके पास जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको डाल देंगे उसके अंदर, वेस्ट प्रोडक्ट को उसके अंदर वो मिक्स कर देंगे, तो उसे कहेंगे एक्सक्रीशन। मैल्फिजियन ट्यूबुल्स कितने हमारे पास, सौ से डेढ़ सौ मैल्फिजियन ट्यूबुल्स है। कितने, hundred to hundred one fifty, data NCERT का, सौ से डेढ़ सौ, हंड्रेड टू वन फिफ्टी, सौ से डेढ़ सौ। हेपेटिक सीके कितने थे, छः से आठ। गैस्ट्रिक सीके कितने थे, छः से आठ, वही एक ही बात है। और मैल्फिजियन ट्यूबुल्स कितने, सौ से डेढ़ सौ। मैल्फिजियन ट्यूबुल्स ने यहाँ पे कुछ छोड़ दिया जो वेस्ट प्रोडक्ट था, कहाँ पे मैल्फिजियन ट्यूबुल्स मिडगट और हिंडगट के जंक्शन में। अब आता है इलियम, फिर आता है कोलन, फिर रेक्टम, हमारे जैसे ही इलियम, कोलन, रेक्टम, और रेक्टम से बाहर जाएगा सीधा एनस के थ्रू, रेक्टम से बाहर जाएगा सीधा एनस के थ्रू, इलियम, कोलन, रेक्टम। हो गया डाइजेस्टिव सिस्टम पर mouth, pharynx, oesophagus, crop, gizzard, gizzard में टीथ थे छः, ग्राइंड किया, फिर आ गया हेपेटिक सीके ने कुछ जूस छोड़ दिए, छः से आठ हेपेटिक सीके, फिर आ गया मैल्फिजियन ट्यूबुल्स ने कुछ सौ डेढ़ सौ मैल्फिजियन ट्यूबुल्स थे, अंदर उन्होंने वेस्ट छोड़ दिया, फिर इलियम, कोलन, रेक्टम बाहर एनस के थ्रू। ये हो गया पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम खत्म। अब आते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम पे। इसमें देखो हमें पता है इनकी सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन ओपन टाइप होती है। ओपन किसकी किसकी होती है, ओपन होती है इनकी एक होती है ओपन, किनकी ओपन होती है, ये अपना आर्थ्रोपोडा। मॉलस्का के भी ओपन होती है, लेकिन मॉलस्का में ऑक्टोपस जो क्लास है ना सेफेलोपोड्स, उसकी क्लोज होगी सिर्फ, ठीक है। ये वो बात बात की बात है। ओपन टाइप इसमें होता है। ओपन टाइप मतलब क्या होता है कि इसके पास कुछ ब्लड वेसल्स नहीं होते, ब्लड वेसल्स जो है डेवलप्ड नहीं होते, ठीक है। ब्लड वेसल्स मतलब ब्लड ढंग से एक सिस्टम, हमारे इसमें ब्लड वेसल्स है, सिस्टमेटिक वे में ब्लड जा रहा है आगे, एक आर्टरीज के थ्रू, वेंस के थ्रू, इनमें से कुछ नहीं होता। इनमें एक कैविटी होती है, ब्लड डाल दिया जाता है, जिस ऑर्गन को चाहिए ब्लड ले लो, ठीक है। इनमें ब्लड वेसल्स पुअर डेवलप्ड है। अभी जो एनटीए पेपर्स डाल रहा है उसमें क्लियरली मेंशन्ड है, एब्सेंट नहीं होते, पुअरली डेवलप्ड होते हैं। ncert में दिया हुआ है, लाइन है, एब्सेंट नहीं होंगे। अगर बच्चों को लगता है ओपन टाइप है तो एब्सेंट होंगे, नहीं, पुअरली डेवलप्ड होंगे, ठीक है। जैसे ही ब्लड पंप किया हार्ट ने, वो जाएगा हीमोसिल में, हीमोसिल में जाएगा। हीमोसिल में जो ब्लड होता है, ब्लड को, इनके ब्लड को कहेंगे हम हीमोलिम्प, इनके ब्लड को कहेंगे क्या कहेंगे, हीमोलिम्प।
ठीक है। इसमें फिर होते हैं कलर, कलरलेस प्लाज्मा, इनके ब्लड को कलर नहीं होता है हमारे जैसा रेड कलर, ठीक है, इसलिए इस प्लाज्मा को कहते हैं कलरलेस प्लाज्मा। और होते हैं सेल्स, जिसे कहेंगे हीमोसाइट्स, याद करना है, ठीक है। फिर हार्ट का इनका थर्टीन चेम्बर होते हैं, कितने चेम्बर, थर्टीन चेम्बर। और फनेल शेप्ड होता है हार्ट, कैसा होता है, फनेल शेप्ड। ओस्टिया होते हैं ऑन साइड्स। अब देखो डायग्राम देखो, एंटीरियर आयोटा, ये फर्स्ट आयोटा को कहेंगे, फर्स्ट जो चेम्बर है हार्ट का उसे कहेंगे एंटीरियर आयोटा। इस टोटल थर्टीन चेम्बर्स है, कितने, थर्टीन चेम्बर्स, ठीक है। अब चेम्बर्स ऑफ हार्ट दिए हुए हैं ये। एलेरी मसल्स क्या है, ये इसका कहीं डिस्क्रिप्शन दिया हुआ नहीं है। एलेरी मसल्स ऐसे मसल्स है जो ब्लड को ऐसे हार्ट के पास भेजते, पंप करने में हेल्प करते हैं। हमारे पास तो इनबिल्ट पेरिकार्डियम है, पेरिकार्डियम में मसल्स है, बहुत सारे मसल्स है हार्ट में जो कार्डियक मसल्स पंप करने में हेल्प करते हैं, ऐसे ऐसे, ठीक है। लेकिन इनके पास ऐसा कुछ नहीं है, एलरी मसल्स पंप करने में हेल्प करेंगे, एलरी मसल्स, ठीक है। अब देखो क्या होता है, ब्लड पंप, ब्लड जाएगा कैसे, ओस्टिया के थ्रू। ओस्टिया क्या है, स्मॉल ओपनिंग से। ओस्टिया क्या है, स्मॉल ओपनिंग से इनके थ्रू ब्लड जाएगा। अब देखो क्या क्या पॉइंट्स याद करने हैं। इनके पास open type of circulatory system है, ब्लड वेसल्स पुअरली डेवलप्ड है, जो ब्लड पंप होगा वो जाएगा हीमोसील। सील मतलब क्या, कैविटी, ब्लड से भरी हुई कैविटी को क्या कहेंगे, हीमोसील। वहाँ पे क्या भर जाएगा, ब्लड। इनके ब्लड को क्या कहेंगे, हीमोलिम्फ। हीमोलिम्फ के क्या क्या कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, एक तो है कलरलेस प्लाज्मा, दूसरा क्या है, हीमोसाइट्स। हार्ट के चेंबर कितने, तेरह चेंबर है। एंटीरियर को क्या कहेंगे, एंटीरियर आयोटा। हार्ट का शेप क्या है, फनेल शेप, और उसके साइड में जो ओपनिंग है उसे कहेंगे ओस्टिया। ये पूरा नीट टू नीट का ncert लाइन हम जा रहे हैं। अब देखो मैंने बताया हुआ एक्सक्रीशन और अपना रेस्पिरेशन, क्योंकि इसमें इतना पॉइंट्स है नहीं, डायग्राम भी नहीं है। और रेस्पिरेटरी सिस्टम में क्या पॉइंट्स आते हैं, हमारे हमारे जैसा इनके पास ट्रेकिया है, हमारे जैसा इनके पास ट्रेकिया है, और इनके पास गैस एक्सचेंज करने के लिए दस पेयर ऑफ होल्स है, जिसे कहेंगे स्पिरेकल्स, लेटरल। मतलब आपको बताऊंगा, देखो ये देखो, ये cockroach है, cockroach की बॉडी है, तो यहाँ पे कुछ होल होंगे ऐसे, ठीक है। हर सेगमेंट में एक होल होता है, एब्डोमेन के हर सेगमेंट में एक होल होगा। इस होल को हम कहेंगे, क्या कहेंगे, स्पिरेकल। क्या कहेंगे, स्पिरेकल। तो एब्डोमेन के दस सेगमेंट तो इस साइड दस होंगे, इस साइड दस होंगे, टोटल बीस होंगे। इसे हम किस सकते दस पेयर, दस पेयर, ठीक है, लेटरल साइड पे स्पिन। और इनको जो रेगुलेट करते हैं ना वो होता है स्पिंचर। आपको पता है स्पिंचर क्या करते हैं, बैकवर्ड फ्लो प्रिवेंट करते हैं। तो एक बार एयर अंदर चली गई तो बंद हो जाएंगे, ठीक है, स्पिंचर्स, ठीक है। तो याद कर लिया, ट्रेकिया होता है, ट्रेकिया जो है एयर बाहर कहाँ से बाहर से कहाँ से आता है, बाहर जाता कैसे, उनका होता है स्पिरेकल्स। मैच द फॉलोइंग में आ सकता है, स्पिरेकल्स कितने होते हैं, ऑप्शन में देखा ten, twenty, ten pairs, twenty pairs. तो आपको याद करना है कि ये वो कितने होंगे, ट्वेंटी या फिर टेन पेयर्स, ठीक है, क्योंकि टेन पेयर्स है हर साइड, हर एब्डोमेन के सेगमेंट में एक एक और हर साइड में एक एक, दोनों साइड में मिलाकर ट्वेंटी हो जाएंगे। अब एक्सचेंज ऑफ गैसेस होते हैं डिफ्यूजन के, ट्रेक्यूल्स, जो ट्रेकिया है वो ब्रेक होगा ट्रेक्यूल्स में, हमारा जैसा ही है, ट्रेकिया ब्रेक होगा ट्रेक्यूल्स में, ऑक्सीजन लेके जाएगा, ऑक्सीजन डिफ्यूजन होगा सी ओ टू का, सी ओ टू लेके आएगा, स्पिरेकल्स में एक्सचेंज होगा, स्पिरेकल्स दस पेयर है, स्पिरेकल्स के थ्रू एक्सचेंज होगा, उतना ही है।
अब एक्सक्रीशन पे आते हैं। एक्सक्रीशन में क्या है, देखो एक्सक्रीशन में है मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स। क्या है मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स? पता है आपको मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स कितने थे? अभी मैंने बताया था आपको कितने थे मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, सौ से डेढ़ सौ थे मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, ठीक है। अब मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स में जो सेल्स होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लाइन छुप जाती है साइड में कभी कभी। सिलिएटेड और ग्लैंडुलर सेल्स है। कैसे सेल्स है मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स में? फैक्ट है, सिलिएटेड और ग्लैंडुलर सेल्स। कैसे सेल्स है? सिलिए से बने हुए और ग्लैंडुलर सेल्स है जिनमें ग्लैंड्स है। Ciliated and glandular cells are found in Malpighian tubules, ठीक है। ये यूरिकोटेलिक है, ये यूरिकोटेलिक है, मतलब क्या सिक्रेट करते हैं ये? यूरिक एसिड। मतलब इनको वाटर की रिक्वायरमेंट बहुत कम है, वाटर की रिक्वायरमेंट बहुत कम है, और ये पॉइजनस भी नहीं है इतना, इसलिए वाटर की रिक्वायरमेंट कम है। आपको पता है सबसे ज़्यादा पॉइजनस अमोनिया, उसके बाद यूरिया और फिर यूरिक एसिड, ठीक है। इसलिए सबसे ज़्यादा पॉइजन अमोनिया, इसलिए सबसे ज़्यादा पानी निकालने के लिए लगेगा अमोनिया, ठीक है। तो ये यूरिकोटेलिक होते हैं। आपको बता दो कैसे याद रखने हैं। R reptiles, birds, insects, R B I L, reptiles, birds, insects, ठीक है, और लैंड स्नेल्स, ये सारे होते हैं यूरिकोटेलिक। अब एक पॉइंट दिया हुआ है ncert में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपको डीप में नहीं घुसना, ये पॉइंट याद कर लो, इतना जो बता रहा हूँ इतना याद करो। देखो एक्सक्रीशन में जो मेन ऑर्गन है या फिर मेन जो है वो है सौ से डेढ़ सौ मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, लेकिन एक्सक्रीशन में हेल्प और भी कोई चीज करती है, वो है फैट बॉडीज, नेफ्रोसाइट्स, यूरिकोस ग्लैंड। क्या बताया मैंने कि एक्सक्रीशन में मेन फंक्शन तो मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स का है, लेकिन फैट बॉडीज, नेफ्रोसाइट्स और यूरिकोस ग्लैंड ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब मैंने कैसे याद किया हुआ है ये trick, F U N, fun, fun excretion करता है। क्या करता है? मैल्फिजियन ट्यूब्यूल्स तो करता ही है, उसके साथ कुछ फन भी हो जाए, तो फन क्या है? फैट बॉडी, यूरिकोस ग्लैंड और नेफ्रोसाइट्स। खत्म, पूरा का पूरा अभी तक हम कॉकरोच खत्म होने को आ गए मेरे दोस्तों। अब देखो नर्वस सिस्टम, न्यूरल सिस्टम। अगर आपको ये सेशन थोड़ा भी यूजफुल लगा हो तो उसे लाइक कर दीजिए। अब आते हैं हम न्यूरस, नर्वस और सेंसरी सिस्टम पे। क्या होता है देखो, series of fused segment ganglia होते हैं। इसके पास वेल डेवलप ब्रेन नहीं होता, वेल डेवलप ब्रेन होने का इतना नहीं डेवलप ब्रेन, गैंग्लिया होते हैं, गैंग्लियन जो होते हैं, गैंग्लिया फ्यूज होते हैं। कैसे होते हैं फ्यूज? आ सकता है ऑप्शन में फ्री, फ्री नहीं, फ्यूज्ड है, सेगमेंटेड है। इसमें क्या होता है, तीन गैंग्लिया होते हैं थोरैक्स में, छह गैंग्लिया होते हैं एब्डोमेन में, टोटल गैंग्लिया नौ हो गए इधर। कितने याद रखना है, छह थोरैक्स में, क्योंकि थोरैक्स के सेगमेंट तीन है, हर सेगमेंट में एक, प्रोथोरैक्स में एक, मेसोथोरैक्स में एक, मेटाथोरैक्स में एक, तीन गैंग्लिया है। लेकिन एब्डोमेन में ऐसा नहीं है, एब्डोमेन में छह गैंग्लिया है, एब्डोमेन में सेगमेंट्स दस है, लेकिन गैंग्लिया कितने, छह, तीन छह, तीन छह, तीन छह, याद कर लो। Cockroach, cockroach can survive for one week, क्यों? रीजन दिया ncert में। कॉकरोच को अगर ने अपन ने कॉकरोच का, देखो कॉकरोच है, कॉकरोच का सर काट लिया, कॉकरोच का सर काट दिया, उसको अपन ने हलाल कर दिया, कॉकरोच का सर काट दिया। और मैंने ये <laughs> एक्सपेरिमेंट खुद भी किया हुआ है, cockroach का सर काट के देखा हुआ है। हम उसे cockroach मारते ही है ना रोज, तो ऐसे कर के देख लेने का एक बार। cockroach को मैंने सर काटा ऐसे, तो आप देख सकते हो वो ऑलमोस्ट मेरे को लगता है थ्री टू फोर डेज तक वो सब मूवमेंट्स कर रहा था, तो उसको अभी तक वो लिविंग था, ठीक है। तो इसके लिए आप एक्सपेरिमेंट, आपको ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करने पड़ेंगे बाद में जाके। तो इसमें कुछ बुरा मानने की बात नहीं है कि वो बेचारा एनिमल था, ऐसे cockroach तो हम रोज़ मारते, चिपकली आप रोज़ मारते रहेंगे घर पे, ठीक है। तो ये cockroach का हमने जो अगर एक बार सर काट दिया तो वो थ्री टू फोर डेज तक मेरे ख्याल से जिंदा रह सकता, लेकिन ncert में जो दिया है वो दिया है वन वीक। कितना दिया है? वन वीक। क्यों क्यों एक हफ्ते जिंदा रह सकता है? वो दो रीजन से। एक तो उसका हेड के पास थोड़ा सा ही न्यूरल सिस्टम होता है। अपन क्यों मरते हैं? अपन एक तो ब्रेन डेड होते हैं। क्या होते हैं? ब्रेन डेड, मतलब हमारा ब्रेन काम करना बंद हो जाता है तो अपन डेड, ठीक है। लेकिन अगर इनका ब्रेन जो है हेड में लिटिल ब्रेन ही है, लिटिल नर्वस सिस्टम ही है, लिटिल नर्वस सिस्टम है हेड में, उसके वजह से क्या होता है, और most of the nervous system on ventral side of body, जिसे ncert में एक वर्ड से बोला दिया है, वो दिया है बेली। बेली मतलब पेट होता है। उनका जो most of the nervous system है वो बॉडी के नेक से लेके एब्डोमेन तक, मतलब थोरैक्स से लेके सब कुछ उसके वेंट्रल साइड पे होता है। जिसके वजह से अगर उसका सर काट भी दे तो भी उसका नर्वस कंट्रोल चालू है, सिर्फ कुछ पार्ट खत्म हो गया ना उसका हेड के जाने से, लेकिन उसको अगर हेड काट दिया तो उसकी डेथ किस वजह से होती है? वो खाना नहीं खा पाता है, खाना नहीं खा पाएगा, पानी नहीं पी पाएगा तो मर जाएगा। तो उसकी डेथ ब्रेन डेड से नहीं होती। ब्रेन डेड तो हो जाता है बाद में, लेकिन ब्रेन काटने से, ब्रेन के जो मतलब हेड काटने से नहीं होती उसकी डेथ, खाने से, स्टार्वेशन से होती है, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना है कि उसके हेड में थोड़ा सा ही नर्वस सिस्टम का पार्ट होता है, उसके वजह से अगर उसका हेड काट भी दिया तो वो एक हफ्ते तक जिंदा रहेगा, ठीक है। अब आते हैं brain represented by supra oesophageal ganglia, ठीक है, याद रखना है इसको, ठीक है। जो ब्रेन जो है वो रिप्रेजेंट होता है, इसके डिटेल डिटेल में मत जाओ, ठीक है, अपने को कुछ इसमें पीएचडी करना नहीं है। ब्रेन जो रिप्रेजेंट होता है वो होता है सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लियन। ऑप्शन में आएगा इंफ्रा, ऐसा कुछ भी आ सकता है ऑप्शन में, ठीक है, लैट्रा लैट्रो, ऐसा कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो आपको supra, superior, supra oesophageal ganglia, क्या सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया, ये सप्लाई करता है एंटीने को और कंपाउंड आइज को। ये जो पार्ट होता है ना सुप्रा इसोफेजियल गैंग्लिया, सप्लाई किसको करता है? ये सप्लाई करता है एंटीने को और कंपाउंड आई को, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट पे सेंसरी ऑर्गन्स क्या क्या है इसके पास याद करना है। एक तो आईज है, पता है अपने को, कंपाउंड आईज। अगला क्या है? मैक्सिले। मैक्सिले में क्या लगे हुए हैं? पैल्प। पैल्प वो होते हैं जो सेंसेशन को डिटेक्ट करने में हेल्प करते हैं। इसके पास कौन से कौन से पैल्प है? एक तो आईज है, एंटीने, मैक्सिलरी पैल्प है, लेबियल, लेबियम के पास जो लगे हुए उसे कहेंगे लेबियल पैल्प्स। एनल सर्की मैंने बताया था आपको, एनल सर्की क्या होता है?
सेंसेशन वाइब्रेशन को डिटेक्ट करने में हेल्प करता है। तो eyes, antennae, maxillary palp, labial palp, anal cerci. अब इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत इंपॉर्टेंट लिखा है मैंने, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कंपाउंड आईज क्या होते हैं? 2000 ओमेटिडिया होते हैं एक आई में। ओमेटिडिया क्या होता है? ओमेटिडियम। कंपाउंड आई के यूनिट को क्या कहेंगे? ओमेटिडिया। कंपाउंड आई के यूनिट को क्या कहेंगे? ओमेटिडिया। एक आंख में ऐसे कितने ओमेटिडिया होते हैं? 2000 ओमेटिडिया। अगर ऑप्शन दे दे फाइंड द इनकरेक्ट मैच और दे दे आईज, आईज ढंग से सुनो क्या दिया है, cockroach के आईज में 2000 ओमेटिडिया रहेंगे। रॉन्ग, रॉन्ग करना है उसको, इनकरेक्ट करना है। टोटल कितने? 4000, दोनों आंख मिला के 4000। ईच आई जब तक ना बोले तब तक 2000 नहीं मानना है। ईच आई बोलते ही 2000 ओमेटिडिया, दो आई लेके 4000 ओमेटिडिया, ठीक है। कभी भी कंपाउंड आई से जो विजन मिलता है उसे कहेंगे मोजेक विजन। क्या कहेंगे मेरे दोस्तों? मोजेक विजन, ठीक है। मोजेक विजन की खास बात क्या होती है? सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है, सेंस कर लेते हो, लेकिन रिसोल्यूशन कम होता है। मतलब क्या होता है समझो, अब आप समझो cockroach देख रहा है, ये cockroach है, ये देख रहा है मेरे को, ठीक है, ये cockroach मेरे को देख रहा है, ये इंसान है, अब ये मुझे मारेगा, मेरा सर काटेगा, एक्सपेरिमेंट करेगा, ठीक है। अब मुझे अगर मेरे को देख रहा है ये, तो ये मुझे ऐसे पूरा नहीं देखेगा। अभी हम देख रहे हैं, हमें पूरी, पूरी की पूरी चीज़ दिख रही है। आपने वो पिक्चर देखी है मक्खी पिक्चर? मक्खी पिक्चर में देखो वो जो मक्खी होती है, ऐसा लगता है कि कुछ देखते हुए बीच बीच में से कंपाउंड बने हुए, मतलब एक का, ये बने कंपार्टमेंट बन के देख रहा है, पूरी विजन नहीं मिल रही उसको। तो क्या होता है, अगर ये हमारा ये पार्ट अलग दिखेगा, ये पार्ट अलग, मतलब समझो हम पूरा हमारा ये फेस है तो ये पार्ट थोड़ा अलग दिखेगा उसको, एक पार्ट अलग, हर ओमेटिडिया में एक एक पार्ट दिखेगा, ये पार्ट अलग, हर पार्ट को अलग अलग देख देख के वो एक ब्लर टाइप इमेज बना लेगा। ऐसा पूरा एकदम क्लियर इमेज हम देखो, मुझे अगर मेरा हाथ दिख रहा है तो पूरा दिख रहा है, लेकिन वो जब दिखेगा मेरा हाथ, उसे ये पार्ट अलग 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 छोटे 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 पार्ट दिखेंगे और फिर उसे कहेंगे मोज़ेक विजन। मोज़ेक मतलब मिक्स करता है वो विजन को, मतलब ऐसे छोटे छोटे पिक्चर्स को लेता है, मिक्स करता है, तो उसे कहेंगे मोज़ेक विजन, ठीक है। तो इसका सेंसिटिविटी ज़्यादा होती है, लेकिन आपको पता है रिजोल्यूशन कम है। देखा आपने अच्छे से उसको दिख रहा नहीं है, क्लियर कट क्या है ऑब्जेक्ट, रिजोल्यूशन कम है, उसे कहेंगे मोज़ेक विजन। ये विजन किसमें होती है? नॉक्टर्नल, बताया था आपको, नॉक्टर्नल जो रात में होते हैं ना, रात में जो जगते हैं एनिमल्स, उन्हें कहेंगे नॉक्टर्नल, उनमें ये विजन होती है। कंपाउंड आइज में 2000 ओमेटिडिया एक आंख में होते हैं, मोज़ेक विजन होती है, सेंसिटिविटी ज़्यादा लेकिन रिजोल्यूशन कम, सेंसिटिविटी ज़्यादा रिजोल्यूशन कम, नॉक्टर्नल है वो क्योंकि, ठीक है। अब आते हैं अगले हमारे पॉइंट पे जो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, reproductive system. Male reproductive system में क्या है, ठीक है। अब देखो हमारे पास टेस्टीज है, क्या है? टेस्टीज। कहाँ पे लिखा है testis? One pair of testis है हमारे पास। कितने पेयर है? एक पेयर। ऑप्शन में कंफ्यूज करेगा कितने टेस्टीज है, दो टेस्टीज है या फिर एक पेयर है, एक टेस्टीज नहीं है, एक पेयर ऑफ टेस्टीज है या फिर दो टेस्टीज है, एक साइड में एक टेस्टीज, एक साइड में एक टेस्टीज, ठीक है।
फोर्थ टू सिक्स्थ सेगमेंट याद रखना है यार, ये फोर्थ से सिक्स्थ सेगमेंट, चार से छठा सेगमेंट, फोर्थ टू सिक्स सेगमेंट में हमारे टेस्टिस लोकेटेड है। कौन से सेगमेंट में लोकेटेड है दोस्तों? फोर्थ टू सिक्स। कौन से सेगमेंट में? चार से छह सेगमेंट में हमारे टेस्टिस है। अब अगला पॉइंट, ठीक है, टेस्टिस के बाद आते हैं फैलिक ग्लैंड्स। ये तो दिख रहा है ना ऊपर, दिख रहा है टोपू, इसे कहेंगे फैलिक ग्लैंड्स। क्या कहेंगे इसे? क्या कहेंगे? फैलिक ग्लैंड्स। फैलिक ग्लैंड्स का फ़ंक्शन क्या है? फैलिक ग्लैंड्स जो स्पर्मेटोफोर्स, आगे बताऊँगा, स्पर्मेटोफोर्स जो होते हैं उनका वो आउटर लेयर सीक्रेट करता है। क्या करता है? आउटर लेयर सीक्रेट, बताऊँगा, ठीक है। फैलिक ग्लैंड्स का भी फ़ंक्शन है उसमें, ठीक है। अब आते हैं स्मॉल ट्यूब्यूल से कुछ, स्मॉल ट्यूब्यूल्स, फिर लॉन्ग ट्यूब्यूल से कुछ, सेमाइनल वेसिकल है, सेमाइनल वेसिकल, ठीक है, हमारे इसमें भी होता है सेमाइनल वेसिकल, वैसे इनमें भी है। वास डिफरेंस होता है ईच टेस्टिस, दिख रहा है आपको वास डिफरेंस दिख रहा है? ये जो ट्यूब निकली है ना, ये दिख रही है ट्यूब, ये वास डिफरेंस है। एक टेस्टिस से एक वास डिफरेंस निकल रहा है, एक टेस्टिस से एक वास डिफरेंस निकल रहा है। इजैक्यूलेटरी डक्ट दिख रहा है आपको यहाँ पे, राइट फैलोमियर दिख रहा है, ठीक है, वेंट्रल फैलोमियर और लेफ्ट, याद रखना है इन्होंने तीन बताए हुए, कौन से? Right phallomere, left phallomere, ventral phallomere, ठीक है। यहाँ पे एनल सर्की दिख रहा है, बताया था आपको मैंने, एनल सर्कस, एनल सर्की एक ही बात है। कॉडल स्टाइल जिसे हम कहेंगे एनल स्टाइल, टिटिलेटर और स्यूडोपेनिस, स्यूडोपेनिस, ठीक है। ये दोनों पॉइंट कहीं मेंशन भी नहीं है, सिर्फ डायग्राम में आपको याद देख ढंग से देखना है। स्यूडोपेनिस क्या है? पेनिस जैसा स्ट्रक्चर है लेकिन वो कॉपरेशन में इतना हेल्पफुल नहीं है, ठीक है। और टिटिलेटर भी ऐसे कुछ स्ट्रक्चर है लेकिन ये कभी पूछा नहीं जाएगा आपको कि क्या है, लेकिन डायग्राम में आ सकता है क्वेश्चन मार्क, क्या आ सकता है क्वेश्चन मार्क टिटिलेटर पे, ठीक है। याद हो गया आपको, टेस्टिस थे, एक फैलिक ग्लैंड ऊपर लगा था, उसके नीचे भी कुछ ग्लैंड्स थे, मशरूम शेप्ड, मशरूम शेप्ड नहीं बोलते हैं, ठीक है, बोल सकते हैं ऐसे बोलने के लिए, मशरूम शेप्ड ग्लैंड्स है ये, ठीक है। फिर आते हैं हम उसके बाद स्मॉल ट्यूब्यूल से, कुछ लॉन्ग ट्यूब्यूल से, हर एक टेस्टिस से एक वास डिफरेंस निकल रहा है, इजैकुलेटरी डक्ट में जाके वास डिफरेंस मिल रहा है, इजैकुलेटरी डक्ट में सॉरी। फिर राइट फैलोमियर है, एक लेफ्ट फैलोमियर है, एक वेंट्रल फैलोमियर है, एनल सर्की है, ठीक है, जो दोनों मेल और फीमेल दोनों में मिलती है, एक एनल स्टाइल है जो सिर्फ मेल में मिलता है, ठीक है, एक स्यूडो पेनिस है और टिटिलेटर है, देखो स्मॉल स्ट्रक्चर, बहुत बच्चे से इग्नोर कर देंगे, इसे कहेंगे टिटिलेटर। एक स्यूडो पेनिस है, एक टिटिलेटर है, ठीक है। अब देखते हैं अगला point, one pair of testis from fourth to sixth segment, ejaculatory duct जो है ओपन्स इनटू मेल गोनोपोर। इजेक अब क्या होता है, टेस्टिस से एक वास डिफरेंस, टेस्टिस से स्पर्म्स लेके एक वास डिफरेंस निकला, एक वास डिफरेंस जा रहा है ओपन होगा इजैकुलेटरी डक्ट में। वास डिफरेंस कहाँ लेके जाएगा? इजैकुलेटरी डक्ट में। इजैकुलेटरी डक्ट कहाँ ओपन होगा? मेल गोनोपोर में। क्या ओपन होगा? मेल गोनोपोर में, ठीक है। स्टोरेज ऑफ स्पर्म्स कौन करता है? ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, seminal vesicle. Storage of sperms कौन करेगा? सेमाइनल वेसिकल, ठीक है, एस एस याद कर लो, storage seminal vesicle, storage of sperm S S S, storage of sperms seminal vesicle, ठीक है।
मशरूम ग्लैंड्स होते हैं, शेप उनका मशरूम जैसे होता है, ठीक है, मशरूम शेप्ड ग्लैंड्स, क्या कहेंगे, मशरूम शेप्ड ग्लैंड्स कहाँ होते हैं, सिक्स्थ टू सेवन्थ सेगमेंट, ये याद रखना है, चौथे से छठे सेगमेंट में टेस्टिस होते हैं, fourth sixth to six seventh segment में होता है मशरूम ग्लैंड्स। ये क्या है, एक्सेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स है। हमारे पास बहुत सारे ग्लैंड्स है ना, accessory reproductive glands, Cowper gland, bulbourethral gland, एक ही बात है दोनों में, ठीक है, प्रोस्टेट ग्लैंड है। वैसे इनमें होता है मशरूम शेप ग्लैंड्स। क्या होता है, mushroom shape glands. Mushroom shape gland जो होता है वो मेल रिप्रोडक्टिव एक्सेसरी ग्लैंड्स है, जो छठे से सातवें सेगमेंट के बीच में होते हैं। इतना डीप में घुसने की जरूरत नहीं है, ncert में जो लिखा है उसे याद कर लो, ठीक है। फैलोमियर, मेल में फैलोमियर्स होते हैं जिसे हम कहेंगे मेल गोनापोफाइसी, जो होते हैं एक्सटर्नल जेनिटेलिया, वो क्या होते हैं, काइटिनियस स्ट्रक्चर होते हैं। ये यहाँ पे भी काइटिन आ गया। काइटिन कहाँ कहाँ देखा हमने, उसका पूरा बॉडी काइटिन के प्लेट से बना हुआ है, उसके गिजार्ड में काइटिन है जो जिसे हम कहते हैं काइटिनस टीथ, उसके फैलोमियर भी काइटिन है, बाप रे, फैलोमियर में काइटिन है। असिमेट्रिकल स्ट्रक्चर से काइटिन क्या है, असिमेट्रिकल, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको ऑप्शन में देंगे सिमेट्रिकल, गलत करके आना है, असिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है। सराउंडिंग मेल गोनोपोर, ठीक है। अब देखते हैं स्पर्म्स। स्पर्म्स को क्या होता है, स्पर्म्स बहुत सारे स्पर्म्स आते हैं, उन्हें ग्लू करते हैं। क्या करते हैं उन्हें, अभी बहुत सारे जैसे स्पर्म्स आए, स्पर्म्स ऐसे ऐसे, ठीक है, बहुत सारे स्पर्म्स आए, ठीक है, उन्हें ग्लू कर देते हैं। क्या कर देते हैं, एक जगह उनका बंडल बना देते हैं ऐसे, ठीक है, उनको एक जगह पे ग्लू कर देंगे, मतलब वो कहीं ऐसे वेस्ट ना हो जाए। उस स्पर्म्स को ग्लू करना का काम किसका होता है बताया था मैंने, फैलिक ग्लैंड्स का। किसका होता है स्पर्म्स को ग्लू करना, फैलिक ग्लैंड्स का काम होता है। स्पर्म्स को ग्लू करना काम किसका, फैलिक ग्लैंड्स का। स्पर्मेटोफोर बनाते हैं। जब स्पर्म एक दूसरे के साथ आपस में जुड़ जाएंगे, फ्यूज मतलब ग्लू हो जाएंगे, तो उसे हम कहेंगे स्पर्मेटोफोर्स। क्या कहेंगे, स्पर्मेटोफोर्स, ठीक है, कैप्सूल टाइप स्ट्रक्चर। अब ढंग से वापस एक बार रिवाइज कर लो इसे। टेस्टिस है, फैलिक ग्लैंड है, मशरूम शेप ग्लैंड है, small tubule, long tubule, seminal vesicle. एक टेस्टिस से एक वास डिफरेंस निकला, एक फिर उसके बाद इजैकुलेटरी डक्ट में, फिर राइट फैलोमियर, फिर वेंट्रल फैलोमियर, फिर left phallomere, anal sucus, caudal styles, एक स्यूडो पेनिस, एक टिटिलेटर है। टिटिलेटर और स्यूडो पेनिस सिर्फ डायग्राम में दिया हुआ है बस। उसका storage of sperm seminal vesicle में होता है। एक pair of testis from four to six segment, ejaculatory ducts opens into male gonopore, mushroom shape gland six to seven segment में as accessory reproductive gland. Phallomere जो होते हैं वो मेल गोनापोफाइसिस होते हैं। काइटेनियस स्ट्रक्चर होते हैं, कौन से स्ट्रक्चर होते हैं, काइटेनियस स्ट्रक्चर, ये भी होते हैं असिमेट्रिकल, असिमेट्रिकल, ठीक है, और ये मेल गोनोपोर को सराउंड करते हैं, ठीक है। स्पर्म्स ग्लू करने का काम किसका होता है, फैलिक ग्लैंड का। फैलिक ग्लैंड स्पर्मेटोफोर्स होते हैं, स्पर्मेटोफोर्स, ठीक है, स्पर्मेटोफोर्स बना लेता है। उसके बाद अब होता है फीमेल पे क्या होता है, दो ओवेरी होती है, कैसे होती है, दो ओवेरी लार्ज होती है, दिख रहा है आपको दो ओवेरी, ये देख रहे हैं दो ओवेरी, ये दो ओवेरी है, दो ओवेरी कैसी है, एकदम लार्ज ओवेरी है, दो ओवेरी, एक यहाँ पे एक यहाँ पे, ठीक है। वो ओविडक्ट है, उसका ओविडक्ट निकल रहा है यहाँ से, यहाँ से ओविडक्ट निकला, ठीक है। फिर कॉमन ओविडक्ट है, कॉमन ओविडक्ट को क्या कहेंगे यहाँ पे, वजाइना कहेंगे, समझा। दो ओवेरी है, दो ओवेरी से दो ओविडक्ट निकले, एक ओवेरी से एक ओविडक्ट, एक ओवेरी से एक ओविडक्ट, दोनों आके मिल गए तो क्या बना लिया, कॉमन ओविडक्ट। उसी कॉमन ओविडक्ट को क्या कहेंगे, वजाइना कहेंगे। यहाँ पे फिर आपको दिख रहा है स्पर्मेथिका, ये क्या होता है, स्पर्मेथिका ऐसा स्ट्रक्चर होता है जो स्पर्म्स को स्टोर करने में हेल्प करता है। मतलब एक बार कॉपुलेशन हो गया तो स्पर्म्स स्टोर कहाँ पे होंगे, तो स्टोर होंगे स्पर्माथिका में, स्टोर कहाँ पे होंगे, स्पर्माथिका में। यहाँ पे फिर आपको दिखता है कोलैटरल ग्लैंड्स, कोलैटरल ग्लैंड बताया था मैंने आपको पिछले थोड़े देर पहले। कोलैटरल ग्लैंड जो है एग्स के लिए कवरिंग सिक्रेट करेगा। जेनिटल चेम्बर दिख रहा है आपको, genital chamber plus vestibulum genital pouch बनाता है, याद रखना है, ये थियरी में पॉइंट नहीं है लेकिन ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या, जेनिटल चेम्बर प्लस वेस्टिबुलम जो है जेनिटल पाउच बनाएगा, जेनिटल चेम्बर प्लस वेस्टिबुलम बनाएगा जेनिटल पाउच। गोनापोफाइसिस है यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। ओवरी, ओविडक्ट, फिर कॉमन ओविडक्ट वजाइना, उसे हम कहेंगे वजाइना, कोलेटरल ग्लैंड से genital chamber plus vestibulum genital pouch बनाएगा। गोनापोफाइसिस भी है इसके पास जो एक्सटर्नल जेनिटल है, ठीक है। अब होता क्या है, दो ओवरीज है जो लार्ज है, ठीक है, सेकंड टू सिक्स सेगमेंट कहाँ पे है, ओवरीज लार्ज है इसलिए सेकंड टू सिक्स, टेस्टिस छोटे थे तो कहाँ पे आएंगे टेस्टिस चार से छः के बीच में, ओवरीज कहाँ पे आएंगे दो से छः के बीच में। लास्ट तो दोनों का छः ही है लेकिन वो चार से छः था, ये दो से छः, दो एक्स्ट्रा है सेगमेंट, दो ओवरीज है मतलब एक पेयर ऑफ ओवरीज है। एक ओवरी के पास एट ओवेरियल्स होते हैं या ओवेरियन ट्यूब्यूल्स, डेटा याद रखना है। एक ओवरी के पास आठ ओवेरियल्स होंगे, एक ओवरी के पास एट ओवेरियल्स या जिसे कहेंगे ओवेरियन ट्यूब्यूल्स। ओवरीज जो है ओवरी डक्ट बनाएगा which converts to form vagina, ठीक है ना आपको ओवरी डक्ट जिसे हम कहेंगे ओविडक्ट, ओवरी से निकला एक ओविडक्ट, एक ओविडक्ट, दोनों बनाया, बनाया क्या बोलते हैं उसे, कॉमन ओविडक्ट, कॉमन ओविडक्ट कहेंगे वजाइना, ठीक है। उसके बाद इसे कहेंगे हम जेनिटल चेम्बर, मतलब जेनिटल चेम्बर में ओपन हो जाएगा, जो वजाइना है वो आगे देखने को दिख रहा है जेनिटल चेम्बर में ओपन हो रहा है, जेनिटल चेम्बर में ये ओपन हो रहा है, ठीक है। और जेनिटल चेम्बर प्लस वेस्टिबुलम क्या बनाएगा, जेनिटल पाउच बनाएगा, याद रखना है ये। वन पेयर ऑफ स्पर्मेथिका है, कितना स्पर्मेथिका है, एक पेयर, एक पेयर ऑफ स्पर्मेथिका है, मतलब कितने, दो स्पर्मेथिका है, दो स्पर्मेथिका है सिक्स सेगमेंट में, सिक्स सेगमेंट में दो स्पर्मेथिका या वन पेयर ऑफ स्पर्मेथिका है। फर्टिलाइज्ड एग को क्या कहेंगे, स्पर्मेथिका का काम क्या बताया मैंने, स्पर्मेथिका का काम है कि स्पर्म्स को स्टोर करना। फर्टिलाइज्ड एग है, कितने एग है, मतलब सॉरी एक कितने बोल रहा हूँ, एक को जो फर्टिलाइज्ड एग मतलब एक को स्पर्म्स ने आके फर्टिलाइज कर लिया, उन्होंने उस फर्टिलाइज्ड एग को कहेंगे हम ऊथेका, क्या कहेंगे ऊथेका, ऊथेका होते हैं एंकेस्ड, ऊथेका का साइज होता है एट मिलीमीटर लॉन्ग, जिसे हम कहेंगे एट मिलीमीटर लॉन्ग ootheca fertilise eight ootheca eight millimetre long जिसे हम three by eight inches three by eight inches three upon eight inch ठीक है? फर्टिलाइज्ड एग ऊथेका साइज़ एट मिलीमीटर और three by eight inches average each female secretes nine to ten ootheca कितना? नौ से दस ऊथेका सिक्रेट करता है और ईच एक ऊथेका में, एक ऊथेका में चौदह से सोलह अंडे एग्स है, ठीक है? एक ऊथेका में चौदह से सोलह एग्स है, ठीक है? ये हो गया पूरा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम ये लास्ट का पार्ट है डेवलपमेंट का, देखते हैं एक मिनट रुको, अब इसको रिवाइज कर लेते हैं पहले। देखो ओवरीज है एक पेड़, वहाँ से निकला ओविडक्ट ओविडक्ट मिल गए, बना लिया कॉमन ओविडक्ट वहाँ से कोलेटरल ग्लैंड्स ने कुछ सिक्रेट कर लिया जो एग्स को एग्स को एंकेज करने में हेल्प किया। उसके बाद जेनिटल चेम्बर में आते, जेनिटल चेम्बर में आते उसको प्लस वेस्टिबुलम उसे कहेंगे जेनिटल पाउच। यहाँ पे है गोनापोफाइसिस। दो ओवरीज है large second to six segment में, एक ओवरी के पास आठ ओवेरियोल्स है, ठीक है। ओवरीज जो है कन्वर्ट होगा, बनाएगा ओवजना के पास, वजना से genital chamber. One pair spermatheca है, कौन से सेगमेंट में? छठे सेगमेंट में। स्पर्माथिका क्या है? स्पर्माथिका का काम ये है स्पर्म्स को स्टोर करना। फर्टिलाइज्ड एग को क्या कहेंगे? ऊथेका कहेंगे। ऊथेका क्यों कहें? ऊथेका कैसे होते हैं? क्योंकि वो एंकेज्ड है। साइज क्या ऊथेका का याद रखना है, आठ मिलीमीटर, जिसे हम इंचेस में कन्वर्ट करेंगे तो वो आ जाएगा थ्री से eight inches, three by eight, sorry three by eight, three by eight, three upon eight inches. Average each female जो होती है उसके पास होते हैं नौ से दस ऊथेका, मतलब नौ से दस फर्टिलाइज्ड एग रख सकती है वो, ठीक है। मतलब नौ से दस एंकेज्ड, एंकेज्ड स्ट्रक्चर उसके पास, नौ से दस क्या है? Encased structure, nine to ten, ठीक है। और एक ऊथेका में कितने अंडे होते हैं? चौदह से सोलह। कितने एग्स होते हैं? Fourteen to sixteen. One ootheca में कितने होते हैं? फोर्टीन टू सिक्सटीन एग्स। जितना याद रखना है, एवरेज ईच फीमेल के पास नाइन टू टेन ऊथेका है और एक ऊथेका में फोर्टीन टू सिक्सटीन एग्स है। निम्फल, अब आते हैं निम्फल स्टेज पे। निम्फल स्टेज मतलब क्या? जब उसका जब जाइगोट बन गया उसके बाद वो होता है मोल्टिंग होता है, उसमें मोल्टिंग होता है। मोल्टिंग मतलब एक एक स्टेज आगे बढ़ते रहता है। थर्टीन मोल्ट्स होते हैं। कितने मोल्ट्स होते हैं? थर्टीन मोल्ट्स। कितने मोल्ट्स? थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग होता है उसका, तब वो जाके एकदम अडल्ट फॉर्म में बनता है। थर्टीन मोल्ट्स होते हैं उसके बाद, तब वो जाके अडल्ट फॉर्म में बन जाता है, ठीक है। क्या बताया? निम्फल स्टेज। निम्फल स्टेज क्या होता है? जो बचपन के बचपन में जो होते हैं स्टेज उसे कहते हैं निम्फल स्टेज। उसके बाद आएंगे उसके मोल्टिंग हो गई। कितने टाइम मोल्टिंग हो गई? थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग। कितने टाइम्स? थर्टीन टाइम्स, याद रखना है। थर्टीन टाइम्स मोल्ट होकर बनाएगा अडल्ट फॉर्म। इसे इस डेवलपमेंट को जिसमें निम्फल स्टेज से मोल्ट होते होते मोल्ट होते होते बनाएंगे उसे कहेंगे हम पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट, ठीक है। पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट, ठीक है। पोरोमेट, याद कर लो यार ये वर्ड, कॉकरोच में होगा कहीं और ncert में ये वर्ड है ही नहीं, मेटाबोलस। और इसके बहुत से टाइप होते हैं, होलो मेटाबोलस, तो याद करने की जरूरत नहीं है वो, लेकिन सिर्फ इतना याद कर लो, पोरोमेटाबोलस डेवलपमेंट जो होगा वो कॉकरोच में होगा, जिसमें तेरह निम्फल स्टेज होंगे। और जो अडल्ट कॉकरोच, सारे के सारे जो निम्फल स्टेज है ना, थर्टीन टाइम्स जो मोल्टिंग हो रही है, सारे के सारे निम्फल स्टेज में विंग्स है ही नहीं, उड़ नहीं पाएंगे। आप देख सकते हैं छोटे कॉकरोच उड़ पाते हैं क्या कभी? नहीं उड़ पाते, क्योंकि उनका विंग्स ही नहीं है। विंग्स कब आते हैं? जब वो अडल्ट बन जाएगा, ओनली अडल्ट है वो विंग्स। लेकिन जो ncert लाइन मेंशन है और बहुत बच्चे उसे छोड़ देंगे, वो लाइन है कि जो हमारा सेकेंड लास्ट स्टेज है, मतलब ये लास्ट है, उसके पहले वाला स्टेज, उसमें विंग पैड्स बन जाएंगे बट नो विंग्स। क्या बन जाएंगे? विंग पैड्स बन जाएंगे लेकिन विंग्स नहीं बन पाएंगे। तो ये हो गया पूरा डेवलपमेंट। कैसे होता है? निम्फल स्टेज से होता, निम्फल स्टेज से होता है, पोरोमेटाबोलस होता है, थर्टीन टाइम्स मोल्टिंग होती है, अडल्ट्स में सिर्फ विंग्स होते हैं और उसके पहले वाले स्टेज में सिर्फ विंग्स पैड, विंग पैड आए हुए होते हैं। अब आपने पूरा का पूरा cockroach सीख लिया इतने कम टाइम में, पूरा एक मिनट में हम लोग रिवर्स करेंगे। कैसे रिवर्स करेंगे? देखो cockroach क्या है, cockroach ऐसे एनिमल्स है जो भागते हैं, जो रात को जगे हुए रहते हैं, नॉक्टर्नल है। उनके पास क्या है, दो, उनका जो सेगमेंट है बॉडी तीन इसमें डिवाइड है, प्रोथोरैक्स, मिसोथोरैक्स, मेटाथोरैक्स। एब्डोमेन के दस सेगमेंट है, हेड का हेड जो है वो एक सेगमेंट है, लेकिन वो बना कैसे, छह सेगमेंट के फ्यूज होने से हेड बना है। तो ये पॉइंट्स हो गए कुछ। उसका हर एक थोरैक्स के सेगमेंट में एक पेयर ऑफ लेग्स है। एब्डोमेन में मेल्स के पास स्टाइल्स होते हैं टेंथ सेगमेंट पे, इसे हम कहेंगे एनल स्टाइल्स, लेकिन फीमेल के पास और मेल्स के पास दोनों के पास एक चीज होती है कॉमन, वो है एनल सर्की, ठीक है। उसके पास फूड जो है उसके पास दो एक्स्ट्रा चेम्बर होते हैं, जैसे हम कहेंगे क्रॉप और गिजार्ड। सलाइवरी ग्लैंड्स के चार है, गिजार्ड में क्या होता है, काइटेनस टीथ होते हैं, कितने होते हैं, छह होते हैं, ठीक है। सारा डेटा रिवाइज कर लो, छह टीथ होते हैं। उसके बाद नीचे फूड आता है, नीचे होते हैं हेपेटिक सिके, गैस्ट्रिक सिके, कितने होते हैं, छह से आठ। उसके बाद मैल्फिजन ट्यूबल्स कितने होते हैं, सौ से डेढ़ सौ, ठीक है। ओमेटिडिया आइस कितने होते हैं, दो हजार एक इसमें, और टोटल मिला के चार हजार, ठीक है। अब उसका साइज कितना होता है cockroach का, होता है जीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर से सेवन पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, या फिर वन बाय फोर इंचेस से थ्री इंचेस, या फिर एवरेज अडल्ट का होता है थर्टी फोर मिलीमीटर से तिरपन मिलीमीटर, फिफ्टी थ्री मिलीमीटर, ठीक है। अब आते हैं यहाँ के कुछ साइजेस पे, ठीक है। दस पिरैकल, हाँ वो ये क्या करो, दस स्पिरेकल्स, दस पेयर ऑफ स्पिरेकल्स, टोटल बीस स्पिरेकल्स होंगे। यहाँ के कुछ साइज पे आते, यहाँ पे कुछ सेगमेंट पे आते हैं। फोर्थ से सिक्स सेगमेंट के बीच में मेल टेस्टिस, सेकंड से सिक्स सेगमेंट के बीच में फीमेल फीमेल ओवरीज। उसके बाद जो है यहाँ पे मशरूम शेप ग्लैंड होते हैं सिक्स से सेवन सेगमेंट के बीच में, वहाँ पे स्पर्मेथिका होता है फीमेल्स में सिक्स सेगमेंट पे, ठीक है। ये कुछ से याद करने की चीज़ें है। वहाँ पे देख सकते हैं फर्टिल ऊथिका का साइज कितना है, तीन से आठ इंच या फिर आठ मिलीमीटर कह सकते हैं जैसे हम। एवरेज फीमेल के पास नौ से दस उथेका होते हैं और एक उथेका में चौदह से सोलह एक अंडे होते हैं और तेरह टाइम्स मोल्टिंग होती है, इसे कहेंगे पोरोमेटा पोरोमेटाबोलर डेवलपमेंट। तो ये मेरा अभी गला सूख गया है, तो thank you. और अगर वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को क्विक रिवीजन चाहिए उन्हें ये वीडियो शेयर कीजिए। चलिए बाय बाय।